Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is jee Live Daily 3.0, जहां पर आज हम पढ़ने वाले हैं functions का लेक्चर नंबर 8 और ये रहेगा हमारा logarithmic functions का डिस्कशन नंबर 3, क्योंकि यहां पर इसके पहले जो लेक्चर्स हुए थे functions के उसके अंदर हमने मॉडुलस फंक्शन को भी बहुत डिटेल में ऑलरेडी पढ़ लिया है। आज क्या करने वाले हैं, आज अब यहां पर लॉग फंक्शन के ग्राफ को समझने वाले हैं। यहां पर हम उसी के इनइक्वालिटीज को भी सॉल्व करने वाले हैं ताकि हम डोमेन से रिलेटेड भी क्वेश्चंस यहां पर समझ पाए, उनको सॉल्व कर पाए। तो बच्चों अगर आप अभी भी Unacademy JEE चैनल के ऊपर रेगुलर नहीं हुए हैं तो सबसे पहला काम आपने जो करना है वो यह है कि आपने Unacademy JEE चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वो लाल वाला बटन सबने दबा देना है और साथ ही साथ यहां पर रेगुलर हो जाना है, क्योंकि आपके साथ में यहां पर जो टीम नजर आ रही है बच्चों आपके सामने, ये इंडिया की टॉप टीम है जिसको सबसे ज्यादा बच्चे फॉलो करके अपनी JEE की तैयारी कंप्लीट करते हैं। So make sure that you also do that, आप यहां पर रेगुलर हो जाएं। और अगर आप यहां पर देखते हो कि आपकी जर्नी कैसी रहेगी, आपके यहां पर जो 2 साल की प्रिपरेशन है JEE की, वो सबसे बेहतरीन तरीके से तब गुजरेगी, ये जर्नी आपकी अच्छी तब जाएगी जब आप यहां पर रेगुलर रहोगे, आप यहां पे डेडिकेशन के साथ में हर दिन जो आपको यहां पे एक डेढ़ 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 घंटे में जो सिखाए जा रहे हैं उसको बार बार रिवाइज करते रहोगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करते रहोगे। प्रैक्टिस इज मस्ट, ठीक है। इसलिए हमने आपके साथ में बच्चों थ्री डॉट ओ के सीरीज के साथ में जेपीपी सेशंस इनकॉर्पोरेट किए हैं, जहां पर हम पहले आपको पीडीएफ देते हैं और फिर आप उनको सॉल्व करते हो एंड then उनके सॉल्यूशन लेक्चर्स जो होते हैं उनका आप अटेंड करते हो, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहां पर एंटायर जो हमने आपके लिए फैसिलिटीज जो है प्रोवाइड करी है उनको सही तरीके से इस्तेमाल करो। और अगर आप हम, के, हम सभी एजुकेटर साथ में कनेक्टेड रहना चाहते हो then you can connect with us on various social media platforms as well. मेरे साथ में कनेक्टेड रहने के लिए समीर अंडरस्कोर I T R आप इस्तेमाल कर सकते हैं to connect with me on Instagram. और आप इसी के साथ साथ मुझे फॉलो कर सकते हैं ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म, ताकि uh, मेरे जो भी वहां पर क्लासेस होती हैं, चाहे वो फ्री क्लासेस हो चाहे वो कोर्सेस हो, उनका नोटिफिकेशन आपको राइट टाइम आ जाएगा एंड you will know कि कब क्या चल रहा है, ठीक है। हमारे Unacademy JEE चैनल को भी आप यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर रेगुलरली आपके साथ में जो है notes एंड अपडेट शेयर किए जाते हैं। Make sure to be a part of that. और आपको यहाँ पर जो भी जेपीपीज का जैसे मैंने डिस्कशन किया वो उसके साथ साथ यहाँ पर जो आपके सारे लेक्चर्स हो रहे हैं उनके लिंक एक साथ हमने प्रोवाइड कर दिए, एक सिंगल जो है वेबसाइट की तरह से है बच्चों ये। आपको यहाँ पर जो है इसको गूगल सर्च नहीं करना है, live daily dot M E slash J E को आपको वेबसाइट की तरह एंटर करना है। You will get to an interface which looks like this. यहां पर आपके साथ में सारे के सारे लेक्चर्स जो हमने अभी तक पढ़ाए हैं वो एक साथ हमने आपको कोलेट करके दे दिए हैं। आपको साथ ही साथ उनके पीडीएफ notes भी मिल रहे हैं। सो मेक श्योर कि आप यहां पर अच्छे तरीके से जो है अपनी तैयारी अब आगे बढ़ाएं। Free and quality education is now accessible through the lectures of Unacademy JEE. लेकिन अब यहां पर इसका मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, बच्चे कितनी मेहनत करने के लिए रेडी हैं वो यहां पर ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अब रिसोर्सेज की कमी नहीं है। रिसोर्सेज की कमी नहीं है कि अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर आपको यह भी पता होना चाहिए कि Unacademy subscription platform is also Where all of us educators are present. हम वहां पर भी पढ़ाते हैं सारे बच्चों को और हमारे साथ साथ और भी कई सारे एजुकेटर्स हैं जो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू बच्चों की मदद कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्लासेस लाइव एंड इंटरेक्टिव होती है, साथ ही साथ यहाँ पर आपके जो टेस्ट होते हैं वो नेशनल लेवल के टेस्ट होते हैं। आपको यहाँ पर जो है फर्दर डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, मटेरियल मिलता है सॉल्व करने के लिए। सो ऑल इन ऑल यहाँ पर आपको एक पूरा इकोसिस्टम मिलता है और क्योंकि जो है एजुकेशन के लिए बनाया गया प्लेटफॉर्म है, इसलिए इनके अलावा इनके अलावा जो भी आप वहाँ पे एक्टिविटीज देखते हो वो सभी आपको जो है कहीं ना कहीं अपनी JEE की तैयारी में हेल्प करती हैं। तो मेक श्योर कि आप यहाँ पर जो अनअकैडमी का ऐप है वो तो डेफिनेटली इंस्टॉल कर ही लें। वहाँ पर कई सारे ऐसे भी फीचर्स हैं जो हम यहाँ पर रेगुलरली डिस्कस नहीं कर पाते हैं आपके साथ में, लेकिन जैसे कि आप वहाँ पर जो है फोटो खींच कर डाउट अपलोड कर सकते हो और आपको वहाँ से इंस्टेंटली सॉल्यूशन मिल जाता है। ये सारी चीज़ें भी बच्चों अनअकैडमी ऐप के ऊपर हो रही हैं। मेक श्योर कि आप वहाँ पर जाके ये सारी चीज़ें यूज़ करना स्टार्ट कर दें, ठीक है। और एजुकेटर्स की अगर बात करें तो यहाँ पर बच्चों एजुकेटर्स की कमी नहीं है, यहाँ पर इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर्स आपको एक साथ मिलते हैं और उसी का रिजल्ट है कि आपको इतने अमेजिंग जो है JEE के रिजल्ट देखने के लिए मिल रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर आपको क्या चाहिए है ना, यहाँ पर आपको एक एयर कंडीशन कमरा है ना, बैठने के लिए बहुत अच्छी टेबल चेयर है ना, ये सब रिक्वायरमेंट थोड़ी होता है, ठीक है। एक बहुत सुंदर से दिखने वाली बिल्डिंग नहीं, आपको क्या चाहिए होता है, एजुकेटर्स चाहिए होते हैं, ठीक है। अगर आपको रैंक बहुत अच्छी निकालनी है तो आपको बहुत अच्छे एजुकेटर्स चाहिए, आपको बहुत अच्छा मटेरियल चाहिए सॉल्व करने के लिए, और आपको एक बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज चाहिए जिसकी मदद से आप अपना परफॉर्मेंस ओवरऑल कंपटीशन के साथ में कंपेयर कर पाओ, ठीक है। So everything is happening on Unacademy subscription platform, जिसका आप यहाँ पे फायदा ले सकते हैं। समीर लाइव के साथ में अगर ज्वाइन करोगे तो apart from getting maximum possible discount, मुझे यहाँ पर यह भी आइडिया लगेगा बच्चों कि आप सारे बच्चे ऑलरेडी मेरे स्टूडेंट रह चुके हैं अनअकैडमी के ऊपर, Unacademy JEE चैनल के ऊपर, और लेकिन फर्दर यहाँ पे ट्रांजिशन कर रहे हैं for your studies on Unacademy subscription platform, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो आज का डिस्कशन रहने वाला है it is very very important. आप इसको बिल्कुल भी लाइटली ना लें, ठीक है। अगर आपको लगता है कि ये सेशन आपको एक बार फिर से देखने की जरूरत है, एक बार फिर से देखो, लेकिन इन कंसेप्ट्स को आपको पहली बार में ही अगर पकड़ते आ रहा है तो इससे बेहतर बात कुछ नहीं हो सकती है, ठीक है। सो हमारा आज का डिस्कशन रहेगा लॉग के ग्राफ के लिए सबसे पहले, ठीक है। अगर हम लॉग का ग्राफ समझ लेंगे तो उसी के ऊपर हम बिल्डअप करके लॉग की इनइक्वालिटी सॉल्व करना सीख पाएंगे, ठीक है। सो लॉग का ग्राफ यहां पर हम खुद से ही बना लेते हैं, ऐसा करते हैं, क्योंकि हमें लॉग की वैल्यूज तो निकालते आती है, ठीक है। So why not try to create the graph, है ना, यूजिंग द आइडिया जो हमने बचपन में ही सीख लिया है। जैसे कि स्ट्रेट लाइन का अगर मुझे ग्राफ बनाना होता था क्लास नाइन्थ में, तो हम क्या करते थे, स्ट्रेट लाइन की जो इक्वेशन गिवन होती थी उसके अंदर एक्स के अलग अलग वैल्यूज डालते थे और वाई के अलग अलग मेरे पास में आउटपुट्स आते थे, वहां से मेरे पास में कोऑर्डिनेट जनरेट होता था। मैं उन कोऑर्डिनेट्स को कनेक्ट करके एक रफ फिगर बना लेता था जिसको मैं बोलता था कि यार ये तो उस लाइन का ग्राफ है। बिल्कुल उसी लॉजिक का यहाँ पे हम इस्तेमाल कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि लॉग का ग्राफ कैसा हो सकता है, ठीक है। सो लॉग का ग्राफ अगर आपको समझना है तो एक इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर बाइफर्केशन है, यहाँ पर दो अलग-अलग टाइप के लॉग के ग्राफ आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। अ, वो बाइफर्केशन किसके बेसिस पे होता है कि आप जो यहाँ पर लॉग का बेस यूज कर रहे हो, जैसे कि हमने यहाँ पर लॉग पढ़ते समय ये देखा था कि लॉग, अ, के अलग-अलग वर्जन से एक तरीके से है ना, लॉग टू द बेस 10 अगर है तो वो एक अलग तरीके से आपका जो है रिप्रेजेंट किया जाता है, log to the base E है, log to the base half भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो सबसे पहला कैटेगरी है दैट इज टू अंडरस्टैंड कि अगर लॉग का बेस ए है और ए का वैल्यू अगर 1 से बड़ा है तो इस तरह के लॉग का ग्राफ कैसा बनेगा, उसका नेचर कैसा होगा, हम ये समझना चाहते हैं। And after that obviously we want to understand कि अगर हमारे पास में लॉग का बेस अगर फ्रैक्शनल है तो उसका ग्राफ कैसे बनना चाहिए, ठीक है। तो यहां पर, अ, जैसे कि आप देख सकते हो कि ये जो, जो डिस्टिंक्शन है इसके अंदर कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं ली गई है, क्योंकि हम यहां पर वैसे भी नेचर ऑफ द ग्राफ का अंडरस्टैंडिंग लेना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर नेचर का ही अंडरस्टैंडिंग लेना चाहता हूं और मुझे यहां पर दिख रहा है कि ये पर्टिकुलर कैटेगरी ग्रेटर देन 1 का डिस्कशन करना चाहती है, ठीक है, so why not take one value जहां पे कैलकुलेशन हमारे लिए आसान हो, ठीक है। तो इसलिए इस पर्टिकुलर पोर्शन को समझाने के लिए मैं आपके साथ में यहां पर एक एग्जाम्पल लेना चाहता हूं जहां पर हम ए का वैल्यू कैसा ले लेंगे, 2 के बराबर ले लेंगे, ठीक है। अगर मैं a मतलब बेस का वैल्यू अगर 2 के बराबर लेता हूं तो मेरा फंक्शन क्या बनेगा, मेरा फंक्शन यहां पर बनेगा, फंक्शन क्या होता है, फंक्शन बेसिकली y का वैल्यू होता है, ठीक है। तो मेरा जो y का वैल्यू है वो बेसिकली log ऑफ x बेस में 2 है, ऐसा मैं अब प्लॉट करके देखना चाहता हूं कि इसका नेचर कैसे आएगा, ठीक है। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करें लेकिन एंड होते होते हम यहाँ पे एडवांस लेवल तक बिल्कुल पहुंचने वाले हैं, ठीक है। हो सकता है आज का लेक्चर थोड़ा सा लेंथी भी हो जाए, so stay with, stay with the lecture, है ना, और यहाँ पर जो है एक एक करके सारे एग्जाम्पल्स भी देखते जाएं, ठीक है। ओके, तो क्योंकि यहाँ पर जो है समझाने में भी थोड़ा सा समय लगेगा आज, और समय हम देंगे, बिल्कुल देंगे, और साथ ही साथ यहाँ पर क्वेश्चंस भी हमें यहाँ पर जो है काफी सारे करने पड़ेंगे ताकि हम एक स्ट्रॉन्ग ग्रिप बना पाए इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर एक सिंगल सेशन के अंडर ही, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ पर देखो कि अगर मैं इस पर्टिकुलर ग्राफ को प्लॉट करना चाहता हूं तो मैं बिल्कुल अपने बचपन वाला आइडिया इस्तेमाल करूंगा, ठीक है, क्लास नाइन्थ वाला, कि हम एक्स के अलग-अलग इनपुट लेना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक्स का इनपुट 1 लेता हूं, राइट, अगर मैं x का इनपुट यहां पर 1 लेता हूं तो मुझे आउटपुट कितना मिलेगा, log ऑफ 1 0 होता है, ठीक है। अगर मैं यहां पर इनपुट 2 लेता हूं तो मुझे आउटपुट कितना मिलेगा, log of 2 to the base 2 आपका 1 होगा। अगर मैं इनपुट 4 लेता हूं तो मुझे आउटपुट 2 मिलेगा, log of 4 to the base 2, power 2 करके बाहर उतार के हम यहां पे फिर से अपना आंसर 2 बता सकते हैं। Let us take some fractional inputs as well. अगर मैं यहां पे 1 बाई 2 इनपुट लेता हूं तो क्या आप मुझे बता सकते हो log of 1 by 2 to the base 2 कितना हो जाएगा, log of 1 by 2 to the base 2, ठीक है। यहां पर आपका आंसर माइनस वन निकल कर आना चाहिए, क्यों, एक बार जल्दी से कैलकुलेशन देख लूं। 1 बाई 2 जो है उसको आप क्या बोलोगे, उसको आप बेसिकली 2 की पावर माइनस वन बोलोगे, और 2 की पावर माइनस वन से आपका माइनस बाहर आ जाएगा, and log of 2 to the base 2 तो आपका 1 वैसे भी होता है, तो आपका यहां पर आउटपुट क्या आया, माइनस वन आया। अगर आप यहां पर इनपुट हाफ इस्तेमाल करते हो तो आपका फाइनल आंसर क्या आया, माइनस वन आपका यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन के बाद में आंसर आ रहा है, ठीक है। और वैसे ही अगर मैं यहाँ पे वन बाई फोर लेता हूं तो आप यहाँ पे कैलकुलेशन करके देख सकते हैं इसका वैल्यू माइनस टू आएगा। I have now drawn, I have now considered basically a lot of points अगर मैं इनको प्लॉट कर लूंगा अच्छे तरीके से तो मुझे एक रफ आइडिया तो लग ही जाना चाहिए कि ये लॉग का ग्राफ कैसे बनेगा, ठीक है। लॉग का ग्राफ यहां पर देखो आपको जो नजर आएगा वो ऐसा कुछ है। यहां पर अगर मैं वन इनपुट लेता हूं, अगर मैं वन इनपुट लेता हूं तो मुझे जीरो आउटपुट मिलता है। अगर मैं टू, वन के बाद में टू इनपुट लेता हूं तो मुझे वन आउटपुट मिलता है। और उसके बाद में अगर मैं थ्री नहीं फोर, काफी दूर चले गए हम, ठीक है। यहां पर पहले तो हमारे पास में बीच में थ्री आएगा, उसके बाद में हमारे पास में फोर आएगा, और फोर अगर मैं यहां पे अपना इनपुट लेता हूं तो मुझे आउटपुट कितना मिलता है, फोर पे मुझे आउटपुट दो के बराबर मिलता है, ठीक है। तो हम जितना ज्यादा आगे जा रहे हैं उतना ज्यादा ऊपर नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है। ऊपर जाने की स्पीड थोड़ी सी कम है, ऐसा हम इस चीज को जो है एनालाइज करके बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका जीरो वैल्यू, ये हो गया आपका वन, ये हो गया टू, ये हो गया आपका फोर, ठीक है। बीच में क्या आना चाहिए था, थ्री भी यहां पर आना चाहिए था। ऑलराइट, सो यहां पर हमने तीन वैल्यूज यहां पे प्लॉट कर लिए हैं। Let me just mark it with some another colour as well. यहां पर ये हमारा एक इंपॉर्टेंट आउटपुट का पॉइंट है, ये एक हमारा वैल्यू है और ये एक हमारा कोऑर्डिनेट है जो यहां पर हमने मार्क किए हुए हैं, ठीक है। उसी तरीके से यहां पर हम बचे हुए दो को भी मार्क कर लेते हैं। अगर हम यहां पर हाफ देखते हैं तो वो जीरो और वन के एग्जैक्टली बीच में होगा, तो हाफ इनपुट के ऊपर आपका आउटपुट कितना है, माइनस वन के बराबर है, तो वो यहां कहीं आएगा, ठीक है। और वैसे ही वन बाय फोर कहां पे होगा, वो जीरो और हाफ के एग्जैक्टली बीच में होगा, तो उनके बीच वाला वन बाय फोर वाला अगर मेरे पास में इनपुट है तो मेरे पास में आंसर कितना है, माइनस टू के बराबर है। तो अगर मैं यहां पे अब एक रफ जो है आपको स्केच बना के बताऊं तो आपका लॉग का ग्राफ ऐसा कुछ बनना चाहिए, ठीक है। बात समझ में आ रही है? This is how the log graph should look like. यहां पर हमें दिखाई दे रहा है कि यार हमारी चीजें जो हैं वो इंक्रीज ही इंक्रीज होती जा रही है, ऊपर ऊपर जा रही है, ठीक है। हमें यह नजर आ रहा है कि ऊपर जाने की स्पीड कम हो रही है। क्या कम हो रही है? ऊपर जाने की स्पीड कम हो रही है, है ना। मुझे काफी आगे जाना पड़ रहा है to increase the height by one unit, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद में आप सोचो कि आपका थ्री कब आएगा, थ्री कब आएगा, जब आप यहां पे एट डालोगे तो थ्री आएगा। जब आप यहां पे इनपुट एट डालोगे तो आपको एक हाइट फर्दर ऊपर जाते आएगी। तो आप यहां पे जो है जीरो से वन जाने के लिए आपने एक यूनिट ही एक्स्ट्रा ट्रेवल किया था, लेकिन वन से टू जाने के लिए आपने जो है यहां पे दो से चार, मतलब आपने दो यूनिट एक्स्ट्रा ट्रैवल किया तब जाके आप एक यूनिट ऊपर जा पाए हो, ठीक है। फिर आप चार से आठ जाओगे, चार से आठ जाओगे तब जाके आप फर्दर जो है एक यूनिट ऊपर चढ़ पाओगे। This kind of, uh, analysis you should do on your own as well, ठीक है। तो हमारे पास में एक इस तरह का ग्राफ आ रहा है और ये कौन से कैटेगरी का ग्राफ है, जहां पर हमारा बेस वन से बड़ा है, it is that category graph, ठीक है। दूसरा कैटेगरी कौन सा हो सकता है? दूसरा कैटेगरी हो सकता है जहां पर आपका जो बेस है वो फ्रैक्शनल है। अगेन यहां पर एक कैटेगरी है, तो एक एग्जांपल के साथ में समझेंगे तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा। इन दिस केस अगर मैं एग्जांपल लेना चाहता हूं तो फिर से सिंप्लिसिटी के लिए हम हमारा बेस जो है वो वन बाई टू के बराबर मान लेते हैं, ठीक है। मतलब आपका यहां पर जो फंक्शन बन रहा है that is log of x base में हाफ, लॉग ऑफ एक्स बेस में हाफ आपका यहां पे क्रिएट हो रहा है। लेकिन अगर, अ, बेस हाफ है तो मैं इसको थोड़ा बहुत फर्दर कैलकुलेट कर ही लेता हूं ना, टू एक्चुअली सिंप्लीफाई And use the values जो ऑलरेडी मैंने यहां पे कैलकुलेट करके रखी है, ठीक है। आप यहां पर सोचो कि ये जो आपका बेस हाफ है, इसको मैं बेस को 2 की पावर माइनस वन बोल सकता हूं, और ये माइनस वन जो है फिर से बाहर आके क्या हो जाएगा, minus of log of x base में 2, ठीक है। तो ये मैंने क्यों किया, मैंने यहां पर बेसिकली इसलिए किया क्योंकि अब मैं इस एक्सप्रेशन की वैल्यूज कैलकुलेट करके आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है। तो हम इसी का इस्तेमाल वापस कर सकते हैं एक्स्ट्रा माइनस साइन के साथ में, ठीक है। तो अगर आप यहां पे 1 डालोगे तो 1 डालने पर तो अभी भी कितना आएगा बच्चों आपका आंसर 0 ही आएगा, 1 डालने पे 0 आएगा। लेकिन जब आप यहां पे 2 डालोगे तो कैलकुलेट हो गया आपका इसमें माइनस एक्स्ट्रा है, तो 2 डालने पर आपका इसमें माइनस वन आएगा, ठीक है। अगर आप 4 डालते हो तो माइनस टू आएगा, लेकिन हाफ डालते हो तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, और वन बाय फोर डालते हो तो आपका उसमें प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर बिल्कुल सिमिलर इनपुट्स हमने लिए हैं, लेकिन जहां पे नेगेटिव आया तो वहां पे पॉजिटिव हो गया, और जहां पर पॉजिटिव आया तो वहां पर नेगेटिव हो गया। जीरो तो जीरो ही रहेगा, ठीक है। Now if I try to plot the graph, यहां पर आपको दिखाई देगा जैसे कि आपका ग्राफ डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। एक बार नोटिस करना है इस बात को। अगर मैं देखता हूं 1 पे क्या आंसर आ रहा है तो 0 आ रहा है, उसके बाद में 2 पे आंसर क्या आ रहा है तो माइनस वन आ रहा है, है ना। 2 पे आपका आंसर माइनस वन आ रहा है, 4 पे आपका आंसर कितना आ रहा है, 4 पे आपका आंसर माइनस टू आ रहा है, एंड हाफ पे आपका आंसर प्लस वन हो गया आपकी बार, और वन बाय फोर मतलब इनके बीच में एग्जैक्टली आपको क्या मिला, फर्दर प्लस टू मिला। तो इस बार आपका जो ग्राफ है वो एक्चुअली डिक्रीज कर रहा है, वो ऊपर से आ रहा है और डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो हमारे पास में दो कैटेगरी है ग्राफ्स की, एक डिक्रीज करने वाला ग्राफ है और एक हमारा इंक्रीज करने वाला ग्राफ है, ठीक है। यहां पर आपको ध्यान क्या रखना है कि कब क्या होता है। अगर आपका बेस 1 से बड़ा है तो आपका ग्राफ इंक्रीज होने वाला होता है, और अगर आपका बेस 1 से छोटा होता है, है ना, और 1 से छोटा मतलब कितना छोटा हो सकता है, जीरो, नेगेटिव तो हो नहीं सकता, है ना। तो यहां पे इसलिए रिस्ट्रिक्शन कैसी है, 0 से लेके 1। मतलब हम इस चीज को बोल क्या सकते हैं कि अगर आपका बेस फ्रैक्शनल है देन इन दैट केस आपका ग्राफ डिक्रीजिंग नेचर शो करेगा, डिक्रीजिंग नेचर शो करेगा, ठीक है। And that is how we can actually remember this thing, ठीक है। इन जनरल अगर आप प्लॉट भी करके देखो तो सॉफ्टवेयर में भी इस तरह का आपको ग्राफ देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। लॉग ऑफ एक्स बेस में ए, अगर ए आपका ग्रेटर देन 1 है तो, ठीक है, let me just correct this, यहां पर आपका ग्रेटर देन का साइन आना चाहिए, ऑलराइट। अगर आपका ए ग्रेटर देन 1 है तो, ठीक है, ऑलराइट, अगर a ग्रेटर देन 1 है देन इन दैट केस आपको इंक्रीजिंग ग्राफ मिलता है, और अगर a की वैल्यू आपकी 0 और 1 के बीच में है तो आपको डिक्रीजिंग ग्राफ फाइनली मिलता है, ठीक है। तो इस चीज को हम यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं, इस चीज को हम यूटिलाइज कैसे करते हैं, क्या आप यहां पर मुझे जल्दी से बता सकते हो, अ, इस क्वेश्चन का answer, what is the smallest possible value of this expression, इस एक्सप्रेशन का स्मॉलेस्ट पॉसिबल वैल्यू क्या होगा? ट्राई करें सारे बच्चे। अभी हमने अपना जो अंडरस्टैंडिंग लिया है उसको यहां पर आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, ऑलराइट, क्या लिखा है यहां पर, हमारे पास में लिखा हुआ है log of, log of x square minus six x plus thirteen.
क्या आप मुझे बता सकते हो कि इस एक्सप्रेशन का स्मॉलेस्ट पॉसिबल वैल्यू कितना हो सकता है? मतलब यहाँ पर हम एक तरीके से आउटपुट की बात कर रहे हैं, और आउटपुट की बात कर रहे हैं मतलब फंक्शन के रेंज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं फंक्शन का रेंज पूछूँ तो इसका मिनिमम रेंज का वैल्यू कितना होगा, मिनिमम आउटपुट का वैल्यू कितना होगा, ऐसा आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। ट्राई करें सारे बच्चे। Log of x square minus six x plus thirteen ऐसा बोला गया है। तो पहली बात तो आपने यहां पर ये नोटिस करना चाहिए कि आपके पास में लॉग के बेस में क्योंकि कुछ लिखा हुआ नहीं है, मतलब आप कितना कंसिडर करोगे खुद से, आप यहां पे 10 बेस कंसिडर करोगे। कितना बेस कंसिडर करोगे? 10 बेस कंसिडर करोगे, ठीक है। दूसरी बात, आप अगर 10 बेस कंसिडर करते हो तो आपके दिमाग में एक आइडिया डेवलप हो जाना चाहिए कि यार लॉग टू द बेस 10 वाला जो ग्राफ होता है वो बेसिकली एक इंक्रीज करने वाला पैटर्न होता है। तो अगर कोई मुझसे पूछ रहा है कि आपके इस एक्सप्रेशन का मिनिमम वैल्यू क्या जनरेट हो सकता है, तो मैं यहां पर सोचूंगा इस तरीके से कि मैं जितना छोटा, जितना छोटा इसको इनपुट दे पाऊंगा, अगर आप सोचो कि आप लॉग को केवल इतना ही इनपुट दे पा रहे हो, आप लॉग को केवल x1 से लेके x2 तक ही इनपुट दे पा रहे हो, तो आउटपुट भी कहां से कहां तक जनरेट होगा? जो यहां पर आपको x1 पे आउटपुट लॉग दे पा रहा है और जो x2 पे आउटपुट आपको लॉग दे पा रहा है, उतना ही आप यहां पे लॉग से एक्सपेक्ट करोगे। यस और नो? आपका इनपुट ही अगर यहां से यहां तक है तो आउटपुट भी आपका यहां से यहां तक ही होगा। तो मिनिमम इनपुट पे ही आपका मिनिमम आउटपुट आएगा। मुझे यहां पर आउटपुट का डिस्कशन करना है, लेकिन मुझे इसके मिनिमम आउटपुट का डिस्कशन करना है। तो क्यों ना मैं इस लॉग के अंदर कितना मिनिमम जा रहा है बस उतना सा देख लूं। लॉग के अंदर जितना मिनिमम जाएगा उतना ही लॉग मिनिमम वैल्यू जनरेट कर पाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर डायरेक्ट रिलेशन है, छोटा वैल्यू इनपुट में तो छोटा आंसर, बड़ा वैल्यू इनपुट में तो बड़ा आंसर, ठीक है। ये इंक्रीज करने वाले फंक्शन की प्रॉपर्टी है, छोटे इनपुट पे छोटा आउटपुट, बड़े इनपुट पे बड़ा आउटपुट। हमें बड़ा आउट, हमें छोटा आउटपुट चाहिए तो हम छोटा इनपुट देने की कोशिश करेंगे। बात पकड़ में आ रही है? हमें छोटा आउटपुट चाहिए, ओवरऑल हमें इसको छोटे से छोटा बनाना है, तो मैं सोच रहा हूं कि लॉग के अंदर वाली क्वांटिटी को मैं छोटा से छोटा बनाने की कोशिश कर लेता हूं फिर उस केस में। तो अब ये एक्सप्रेशन आपका छोटे से छोटा कितना हो सकता है ये देखना तो बहुत ही आसान काम है, यस और नो। मैं क्या बोल सकता हूं यहां पर कि आप इसको ना परफेक्ट स्क्वायर क्रिएट करने की कोशिश करो। जैसे कि अगर मैं 13 में से 9 बोरो कर लूं, 13 में से अगर मैं 9 बोरो कर लूंगा तो मेरे पास में x square minus six x plus nine बनेगा, which is what x minus three का होल स्क्वायर। और अगर मैंने 9 बोरो कर लिया तो मेरे पास में यहां पे 4 बचने वाला है। बात समझ में आ रही? तो अब मैं अपने इस एक्सप्रेशन का मिनिमम बड़ी आसानी से बता सकता हूं। Since this particular perfect square Cannot be negative, perfect square कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है। तो इसका मिनिमम कितना हो जाएगा? स्टेप बाय स्टेप आप यहां पे देख पा रहे हो क्या यहां पे चल रहा है। इसका मिनिमम वैल्यू कितना होगा? जीरो। इसका मिनिमम वैल्यू अगर जीरो होगा तो इस टोटल का मिनिमम वैल्यू कितना होगा? ब्रैकेट का जीरो से कम तो हो नहीं सकता ना, परफेक्ट स्क्वायर नेगेटिव तो हो नहीं सकता। आप लीस्ट टू लीस्ट यहां पे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जीरो क्रिएट हो जाए। कब क्रिएट हो रहा है? जब आप एक्स की वैल्यू थ्री डाल रहे हो तब क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो जब आप यहां पे जीरो क्रिएट करते हो तब ये ब्रैकेट मिनिमम कितना बनता है? तब ये ब्रैकेट की वैल्यू मिनिमम आपकी आती है फोर। इस ब्रैकेट की वैल्यू जो बेसिकली लॉग को दिया जा सकता है, लॉग को हम चार से छोटा वैल्यू नहीं दे पा रहे हैं इस केस में। इस केस में, इस क्वेश्चन में हम लॉग को चार से छोटी वैल्यू नहीं दे सकते हैं, तो लॉग भी लॉग फोर से छोटा आउटपुट नहीं जनरेट कर पाएगा। तो सबसे छोटा आउटपुट आपको यहां पर क्या मिलेगा? लॉग फोर। इसका आंसर क्या होना चाहिए? लॉग फोर, ठीक है। बिल्कुल यहां पर मेजर कैलकुलेशन नहीं है, लेकिन ये जो ग्राफ का अंडरस्टैंडिंग है ये यहां पर इंपॉर्टेंट है जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। Minimum value that we can think of is log four. फंडा समझ में आ रहा है? लॉग जिसका बेस लिखा हुआ नहीं होता उसका बेस टेन होता है, और अगर आपके उसमें टेन वाला बेस वाला लॉग का डिस्कशन चल रहा है, मतलब यहां पर इंक्रीजिंग नेचर शो करने वाले लॉग का डिस्कशन चल रहा है, तो अगर आपको लॉग ऑफ समथिंग का मिनिमम वैल्यू चाहिए तो आप कोशिश करो कि अंदर वाली क्वांटिटी मिनिमम हो जाए। अंदर वाली क्वांटिटी जितनी छोटी हो सकती है उतनी छोटी कर दो, तो उसके चलते जो यहां पे लॉग आउटपुट जनरेट करेगा वही आपके ओवरऑल एक्सप्रेशन का मिनिमम वैल्यू होगा। बात समझ में आ गई सारे बच्चों को? यस। डिफरेंशिएशन से आप कर सकते हो शायद यश, लेकिन अभी मैंने डिफरेंशिएशन पढ़ाया नहीं है तो मैं यहां पे डिफरेंशिएशन से इसको डिस्कस नहीं करूंगा। और यहां पर मेन आइडिया ये है नहीं कि हम यहां पे मल्टीपल अप्रोचेस डिस्कस करें। मेन आइडिया ये है कि अभी जो आपको ग्राफ समझाया गया है कि आप उसका इस्तेमाल कर पा रहे हो, अभी जो आपको यहां पर ग्राफ बताया गया है कि आप उसका इस्तेमाल कर पा रहे हो, अगर कर पा रहे हो तो आपने यहां पर इसका मतलब जो थ्योरी पढ़ाई गई है उसको समझ लिया है, ठीक है। और there could be multiple approaches differentiation, लेकिन यहां पर अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ऑब्वियसली यहां पर मैक्सिमम मिनिमा टाइप के जो डिस्कशंस हैं हम कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसके लिए ये लेक्चर बना नहीं है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, यहां पर एक बार फिर से ग्राफिकली यहां पर सोचने की कोशिश करते हैं कि इस रिस्ट्रिक्शन को हम कैसे मैनेज करें। Given a and b are positive numbers satisfying 4a square plus log of b to the base 10 का square plus, uh, sorry is equal to 1, then find the possible range of values of b. B की possible range of values क्या हो सकती है? B यहां पर कहां से लेके कहां तक जा सकता है ताकि ये इक्वेशन आपकी सेटिस्फाई हो पाए।
तो यहां पर क्या, कैसे, मतलब इसके अंदर ऐसा लग नहीं रहा है ना कि भाई कुछ स्टार्टिंग पॉइंट मिल रहा है। स्टार्टिंग पॉइंट अगर आपको मिल जाएगा तो फिर आप यहां पे जो है काफी आसानी से अपने सॉल्यूशन को जनरेट कर पाओगे, ठीक है। आपके इसमें एक रिस्ट्रिक्शन दी है और कुछ यहां पर खास बात आपको पता नहीं है, ठीक है। आपको रिस्ट्रिक्शन क्या दी है, four a square plus log of b base ten वाला लॉग है और उसका हो गया स्क्वायर और इज इक्वल टू वन दिया, ठीक है। आपको यहां पर मेन आइडिया यह है कि यार बी के बारे में डिस्कशन करना है, ए के बारे में यहां पर डिस्कशन वैसे नहीं करना है, ठीक है। तो मैं यहां पर, अ, बी में एक एक्सप्रेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूं, समथिंग लाइक दिस, कि ए स्क्वायर कितना होगा, ए स्क्वायर कितना होगा इस इक्वेशन का इस्तेमाल करके, तो ये बनेगा आपका one minus log b to the base ten का स्क्वायर और डिनोमिनेटर में आएगा फोर, ठीक है। वन माइनस लॉग बी का स्क्वायर डिनोमिनेटर में आ रहा है फोर, ये मेरा ए स्क्वायर का वैल्यू है। तो अब यहां पर आपका जो यहां पर बी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन है वो किससे गवर्न होगा, बी का रिस्ट्रिक्शन इस तरीके से गवर्न होगा कि ए भी कोई वैल्यू ले पाए। अगर आप ये सोचो कि लॉग बी का वैल्यू हो गया हंड्रेड या लॉग बी का वैल्यू हो गया let us से टेन, लॉग बी का वैल्यू टेन हो गया, लॉग बी का वैल्यू अगर टेन हो गया तो उसका स्क्वायर हो जाएगा hundred, one minus hundred minus ninety nine upon four, minus ninety nine upon four क्या ए स्क्वायर हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि ए स्क्वायर जैसे ही आपने बोला वैसे ही आपने बोल दिया कि यार आपका एलएचएस तो हो गया पॉजिटिव, आपका एलएचएस हो गया पॉजिटिव, मतलब आपके बी के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शन है range of values of b वो कैसी होनी चाहिए कि ये आरएचएस वाला वैल्यू भी आपका पॉजिटिव बने। अगर आरएचएस आप पॉजिटिव रख पाते हो, अगर आप आरएचएस को पॉजिटिव रख पाते हो तो ए स्क्वायर निकल पाएगा और इस इक्वेशन का कुछ हो सकता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, एक बार फिर से क्वेश्चन को देखो। Given a and b are positive numbers satisfying this equation, ये इक्वेशन सेटिस्फाई करने वाले ए और बी वैल्यूज हैं, ठीक है। Then the possible range of values of b कितना होना चाहिए? तो भाई बी ने इस तरीके से अपनी वैल्यूज को मैनेज करना है ताकि ये बनने वाला एक्सप्रेशन एक पॉजिटिव वैल्यू बने, अदरवाइज ए स्क्वायर बुरा मान जाएगा और आपकी इक्वेशन यहां पे सेटिस्फाई नहीं हो पाएगी, ठीक है। So what we will write next, हम यहां पर एक इनइक्वालिटी लिखने वाले हैं। क्या लिखेंगे? इसका मतलब one minus log b to the base ten का square upon four should always be greater than और equal to zero. To the limiting case अगर आप जाना चाहते हो तो इसको जीरो बना सकते हो, ए स्क्वायर इक्वल टू जीरो चल जाएगा, लेकिन ए स्क्वायर एक नेगेटिव वैल्यू नहीं चल पाएगी। सो हम यहां पर इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करना चाहते हैं। इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करना कोई बड़ी बात नहीं है। आप यहां पे पहले तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, और अगर आप यहां पे पहली बार में कंफर्टेबल फील नहीं करते हो तो आप यहां पर एक छोटा सा सब्स्टिट्यूशन ले सकते हो कि let log b to the base ten is equal to t।
अगर मैं थोड़ी देर के लिए इसको t बोलता हूं तो मेरा इनइक्वालिटी कैसे दिखाई देगा, बहुत ही सिंपल दिखाई देगा। फोर तो ऑलरेडी कुर्बान हो चुका है क्रॉस मल्टीप्लाई होके, मेरे पास में आएगा one minus t square, one minus t square should be greater than और इक्वल टू जीरो। तो ये तो वेवी कर्व का कितना सिंपल क्वेश्चन है ना, लेकिन माइनस मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले। माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो t square minus one should be less than और equal to zero. Minus multiply करें तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी का आपको यहाँ पे साइन चेंज करना है, ठीक है। ऑलराइट, इसको फैक्टराइज करते हैं ताकि हमारे पास में क्रिटिकल पॉइंट्स क्लियर हो जाएं। T minus one into t plus one की मदद से इसको फैक्टराइज किया और साइन ऑफ इनइक्वालिटी है लेस देन और इक्वल टू जीरो, मतलब आप यहाँ पे मार्क करोगे minus one plus one plus minus plus, और क्योंकि यहां पर आप वैल्यूज इंक्लूड कर सकते हो तो एक बार यहां पर भी हमने डार्क अपने सर्कल ड्रॉ कर लेना चाहिए, ठीक है। तो मतलब यहां पर t के बारे में हमें क्या पता चल रहा है, t के बारे में हमें पता चल रहा है कि t should belong from minus one से लेके वन तक। T की वैल्यू आपकी माइनस वन से लेके वन तक आनी चाहिए, लेकिन t क्या था, t तो आपका ये था, मतलब आप सीधे सीधे कहना चाहते हो कि log b to the base ten belong करना चाहिए माइनस वन से लेके वन तक। तो क्या अब आप b के ऊपर कमेंट कर सकते हो? गिवन that आपको यहां पर दिख रहा है कि आपको जो लॉग यूज करना है डिस्कशन में वो बेस टेन वाला है, तो बेस टेन वाला लॉग कैसा होता है, इंक्रीजिंग होता है। इंक्रीजिंग ग्राफ में हम क्या देखते हैं, डायरेक्ट रिलेशन। छोटा अगर आपको आउटपुट चाहिए तो छोटे इनपुट पे ही आया होगा, और बड़ा अगर आपको आउटपुट चाहिए तो बड़े वाले इनपुट पे ही आया होगा। तो हम यहां पर जो देख पा रहे हैं वो इस बार आउटपुट की वैल्यूज हैं और हमें इनपुट के ऊपर कमेंट करना है। पिछली बार हम इनपुट की वैल्यू देख पा रहे थे और हमें आउटपुट पे कमेंट करना था। हमने इनपुट को रिस्ट्रिक्ट किया तो हमें आउटपुट पे रिस्ट्रिक्शन मिल गई। इस बार हमें आउटपुट पे रिस्ट्रिक्शन दिख रही है कि लॉग बी का आंसर माइनस वन और वन के बीच में होना चाहिए, अदरवाइज यहां पर बात नहीं बनेगी, अदरवाइज यहां पर बात नहीं बनेगी, ठीक है। तो मैं यहां पे अपना डायरेक्ट रिलेशन क्योंकि है, क्योंकि इंक्रीजिंग फंक्शन है तो डायरेक्ट रिलेशन है, तो यहां पर मैं अपनी सिंपल इक्वेशन सॉल्व करके आंसर बता सकता हूं। यह ग्राफ पता करने का मेन आपको फायदा मिल रहा है। आप यहां पर डायरेक्टली देख सकते हो कि भाई मिनिमम बी अगर आपको देखना है तो वो कब मिलेगा, बी मिनिमम आपको मिलेगा जब आप यहां पे इस इक्वेशन को सॉल्व करने की कोशिश करोगे, log b to the base ten minus one हो जाए। माइनस वन कौन से बी पे हो रहा है, क्योंकि आपको मिनिमम वैल्यू माइनस वन चाहिए, इससे नीचे जाना अलाउड नहीं है। तो ये कब होता है वो हम देख लेते हैं ना। ये जो आपका एक्सप्रेशन है ये माइनस वन कब होता है, तो ये माइनस वन होगा जब आपका बी का वैल्यू हो जाएगा टेन की पावर माइनस वन, मतलब बी का वैल्यू हो जाएगा वन बाई टेन, ठीक है। तो यही आपका मिनिमम वैल्यू होना चाहिए। अगर आप इसके नीचे चले गए, लेट से आप वन बाई हंड्रेड चले गए, तो वन बाई हंड्रेड डाल के आपके इसमें आंसर आ जाएगा minus two which is not allowed. One by hundred अगर आप इसके अंदर डालते हो तो आपके पास में आंसर आएगा minus two which is not allowed. आपको कहां बी की वैल्यू को रोकना पड़ेगा, वन बाई टेन पे आपको बी की वैल्यू को रोकना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मिनिमम का मिनिमम से करस्पॉन्डेंस है और मैक्सिमम का अब मैक्सिमम से करस्पॉन्डेंस बनने वाला है। तो आपका बी मैक्स जो है वो कैसा हो जाएगा, जब आप log b to the base ten को वन के साथ में कंपेयर करोगे तो b का वैल्यू यहां पे आपका टेन निकल कर आएगा।
तो b के ऊपर आपने क्या रेंज बताया, b कहां से कहां तक हो सकता है for this equation to be valid, आपका यहां पर होना चाहिए वन बाय टेन से लेकर टेन तक। Therefore our final answer becomes what, therefore b should belong from one by ten से लेकर टेन तक। फंडा समझ में आ रहा है? हमारे पास में जो लॉग का ग्राफ है वो या तो हमेशा इंक्रीजिंग आ रहा है या फिर हमेशा डिक्रीजिंग आ रहा है, है ना, या तो हमेशा ऊपर जाने वाला है या फिर हमेशा नीचे जाने वाला हमारे पास में ग्राफ है। जब भी आपके पास में यहाँ पे ए ग्रेटर देन वाला वन वाला डिस्कशन होता है तो इंक्रीजिंग वाला आपका सिनेरियो बनता है, और टेन अगर आपका बेस है तो वो भी कैसा है, वन से बड़ा है। तो अभी जो हमने दोनों क्वेश्चन किए वो वन से बड़े वाले ग्राफ को यूज करने वाले क्वेश्चंस थे। बात समझ में आ रही? तो छोटे इनपुट पे छोटा आउटपुट, बड़े इनपुट पे बड़ा आउटपुट आता है। हमने इस पर्टिकुलर लॉजिक का इस्तेमाल कर लिया दोनों ही सवाल को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। लेकिन अल्टीमेटली यहां पर हमने किया क्या है, देखो ध्यान से, हमने एक तरीके से अपनी इनइक्वालिटी ही सॉल्व कर दी है, ठीक है। What we have done is we have solved an inequality. देखो यहां पे ध्यान से, लॉग इनइक्वालिटी हमने सॉल्व करी, हमने अपनी लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करी, ठीक है। तो अब यहां पे हम एक अच्छे तरीके से लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करना सीख ही लेते हैं, लेकिन उसके अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें वापस ग्राफ का तो इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, ठीक है। So let us let us officially start learning how to solve log inequalities, ठीक है। और लॉग इनइक्वालिटीज के लिए यहां पर जो ग्राफ हमने अभी डिस्कस किए हैं वो हमें हेल्प करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। हमें यहां पर अगर कोई लॉग वाली इनइक्वालिटी सॉल्व करना है, लॉग वाली कोई इनइक्वालिटी सॉल्व करना है, तो it might look something like this. Agree करते हैं सारे बच्चे, है ना। एक इनइक्वालिटी है, मतलब लेस देन या फिर ग्रेटर देन का साइन है, तो इनइक्वालिटी हो गई, ठीक है। और लॉग इनइक्वालिटी तो आपको कहीं ना कहीं लॉग वाले एक्सप्रेशंस दिखाई देंगे, तो ये हो गई आपकी लॉग इनइक्वालिटी, ठीक है। लॉग भी दिख रहा है और इनइक्वालिटी भी दिख रही है, तो इसका कॉम्बिनेशन हो गया लॉग इनइक्वालिटी, ठीक है। तो अब यहां पर ग्राफ हमें कैसे हेल्प कर रहा है, देखो ध्यान से। यहां पर फिर से आप देख सकते हो कि हम दो अलग-अलग केसेस में अपनी लॉग इनइक्वालिटी समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अगर आपका बेस वन से बड़ा है तो हमने कैसे प्रोसीड करना चाहिए, तो यहां पर ग्राफिकली देखो आपको कितने अच्छे तरीके से आइडिया लग रहा है। अगर आपका बेस वन से बड़ा है तो मतलब आपका जो लॉग का ग्राफ होगा वो इंक्रीजिंग ग्राफ होगा, तो छोटा इनपुट डालने पर आपको छोटा ही आउटपुट मिलेगा। इनपुट आउटपुट कैसे स्टडी करते हैं, आपने जो भी इनपुट सिलेक्ट किया है उसके करस्पॉन्डिंग आप वर्टिकली ऊपर जाके ग्राफ पे एक पॉइंट सर्च करोगे और फिर उस पॉइंट से आप लेफ्ट जाओगे तो आपको पता लगेगा कि उस पॉइंट की हाइट कितनी है। हाइट मतलब क्या है, y की वैल्यू। हाइट मतलब क्या है, y की वैल्यू। तो इस x के लिए y की वैल्यू कितनी है, इतनी है, ठीक है। तो हमें यहां पर पता चला कि यार अगर मैं छोटा x लूंगा ना तो मुझे आउटपुट भी छोटा मिलेगा, अगर मैं बड़ा x लूंगा तो मुझे आउटपुट भी कंपैरेटिवली बड़ा मिलेगा। अगर x2 बड़ा है तो मेरा x2 पे आउटपुट भी बड़ा है। So this is what we can write. अगर हमारा x2 बड़ा है तो रिलेटिवली हम देख सकते हैं कि x2 पे जो लॉग का आउटपुट है वो भी बड़ा है। ये वाली बात समझ में आई?
तो हम यहां पे अब करने क्या वाले हैं, हम यहां पर इसको यूज करेंगे कुछ इस तरीके से कि कभी भी मुझे अगर यहां पे क्वेश्चन में एक इनइक्वालिटी दी जाती है, log of x1 base में a is less than log of x2 base में a, and if I realize कि a मेरा 1 से बड़ा है, केस कौन सा डिस्कशन में है वो ध्यान रखें सारे बच्चे। इफ आई कैन सी कि मेरा बेस 1 से बड़ा है तो मैं यहां पे लॉग सीधे सीधे इसका मतलब हटा सकता हूं, क्योंकि अगर ये वैल्यू बड़ी है, log ऑफ x2 अगर बड़ा है तो ये तभी पॉसिबल है जब आपका x2 बड़ा होगा। x2 वाला इनपुट बड़ा होगा तभी उसका आउटपुट ज्यादा आ पाया है, x2 वाला इनपुट बड़ा होगा तभी उसका आउटपुट ज्यादा आ पाया है। तो हम यहां पे लॉग दोनों साइड से हटा देते हैं और लॉग हटा के हमारे पास में क्या आंसर आ जाता है, एक सॉल्यूशन आ जाता है एक तरीके से, है ना। यहां पर हमने क्या किया, लॉग वाली इनइक्वालिटी को सॉल्व कर दिया, लॉग हमने हटा दिया सक्सेसफुली। क्लियर हो रहा है? तो इस तरह से हम अपनी लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करेंगे। लेकिन एक दूसरा केस भी यहाँ पे डिस्कस करते हैं। दूसरा केस क्या हो सकता है कि आपको जो डिस्कशन में क्वेश्चन है उसमें बेस आपका फ्रैक्शन है, मतलब बेस आपका 0 और 1 के बीच में। अगर आपका बेस 0 और 1 के बीच में तो फिर से ग्राफिकली पहले सोचने की कोशिश करो। यहां पर बेस क्योंकि आपका लेस देन 1 है तो मतलब ग्राफ आपका डिक्रीज कर रहा होगा, तो यहां पर आपका रिलेशन रिवर्स हो जाएगा। यहां पे डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, यहां पे उल्टा रिलेशन है, इनडायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है। कैसे? अगर आपने यहां पर देखा कि x1 जो इनपुट है वो छोटा है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो आपको आउटपुट मिलता है वो एक्चुअली बड़ा हो गया। Log ऑफ x1 का वैल्यू ऊपर है और log ऑफ x2 का वैल्यू नीचे है, तो बड़ा कौन हो गया, log ऑफ x1 आपका बड़ा हो गया, ठीक है। तो ये बात आपको लिखनी कैसी है, आपको यहां पर बेसिकली लिखते समय ध्यान रखना है कि आपको साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना है। क्या करना है आपको, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना है। अगर आपको यह दिख रहा है कि log of x1 is actually greater than log of x2, अगर आपको एक क्वेश्चन दिया गया है log of inequality का और आपको दिख रहा है कि log of x1 actually बड़ा है, log of x1 बड़ा है, लेकिन आप ये भी नोटिस कर रहे हो कि a जो है यहां पर बेस वो फ्रैक्शनल है, तो अल्टीमेटली यहां पे होने क्या वाला है, इसके करस्पॉन्डिंग जो आपका x1 है वो छोटा हो गया, आपका x1 छोटा हो गया। तो हम जब यहां से लॉग हटाएंगे, सॉल्व कैसे होगी लॉग इनइक्वालिटी, लॉग हटा के ही सॉल्व होगी। हम जब यहां पे लॉग हटाएंगे तो x1 और x2 में रिलेशन कैसा हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। तो हम यहां पर याद कैसे रखते हैं इस चीज को कि अगर आप यहां पे डिस्कशन फ्रैक्शनल बेस का कर रहे हो तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना सॉल्व करते समय, लेकिन आप अगर डिस्कशन कर रहे हो बेस जिसकी वैल्यू 1 से बड़ी है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है वही मेंटेन करके रखो, चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर बेस आपका 1 से बड़ा है तो लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करते समय आप यहां पे साइन ऑफ इनइक्वालिटी जैसी दी है क्वेश्चन में वैसे ही मेंटेन करके रखो, लेकिन अगर फ्रैक्शनल बेस है तो फिर साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर लेना अगर आप लॉग हटा रहे हो तो, ठीक है। And this works both ways. अगर आप लॉग लगाओगे तो भी साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना पड़ेगा, लॉग हटाओगे तो भी साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना पड़ेगा।
बात समझ में आ गई? लॉग हटाओगे या लॉग लगाओगे, दोनों ही केसेस में आपको साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज करना पड़ेगा। तो एक बार हम further before we start off with the questions एक बार सोच के देखते हैं कि एक्चुअली क्वेश्चंस कैसे आएंगे। क्या एक्चुअली क्वेश्चंस इस तरह से फ्रेम्ड होंगे? क्या इतना आसान सवाल हमने एक्सपेक्ट करना चाहिए? हो सकता है कि इतना आसान सवाल भी आ जाए जहां पर केवल आपको यहां पे लॉग हटाने हैं और आगे कैलकुलेशन प्रोसीड करनी है, ठीक है। बट ऐसे सवाल हमें एकदम से मिलने वाले नहीं हैं। हमें कैसे सवाल मिलेंगे? हमें सवाल कुछ इस तरह से मिलेंगे कि आपको दिखाई देगा लॉग के अंदर कुछ बहुत गंदा सा एक्सप्रेशन दिया हुआ है, उसका कुछ तो बेस है and this has to be solve to be equal to b, है ना, it has to be solve greater than b, ऐसे कुछ आपको सॉल्व करके बताना है, ठीक है। सो यहां पर बी की कोई वैल्यू होगी, ए की कोई वैल्यू होगी और एफ एक्स अपने आप में कोई एक बड़ा सा एक्सप्रेशन होगा। अब यहां पर आप देख सकते हो कि इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन में प्रॉब्लम क्या है। मैं यहां पर अभी जो आइडिया मैंने डिस्कस किया वो यूज नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मैंने जो अभी आपके साथ में आइडिया डिस्कस किया उसमें तो दोनों साइड लॉग हुआ करता था। जब दोनों साइड लॉग होता है तभी तो हम हटा पाएंगे दोनों साइड से लॉग और अंदर वाली क्वांटिटीज का डिस्कशन कर पाएंगे। देखो यहां पर भी वही बात थी, यहां पर भी मैंने लॉग हटाने के लिए बोला था दोनों साइड से, तो दोनों साइड लॉग होने तो चाहिए ना, ठीक है। अब इस तरह के सवाल जब आएंगे हमारे पास में तो हमारे पास में दोनों साइड लॉग नहीं होंगे, ठीक है। तो हम लेकिन यहां पे लॉग क्रिएट कर सकते हैं। देखो यहां पर ध्यान से कैसे क्रिएट कर सकते हैं। हम यहां पर बोल सकते हैं कि यार आपके पास में लॉग एफ एक्स बेस में ए है, है ना, it has to be greater than b, तो बी के अंदर मैं ऐसा करता हूं ना, log a to the base a multiply कर लेता हूं, log a to the base a multiply कर लेता हूं और फिर लॉग की प्रॉपर्टी से बी को पावर में चढ़ा देंगे, है ना। जैसे ही आप ये काम करोगे, अभी आपके साथ में जो मैंने डिस्कस किया वैसा एक्सप्रेशन आपको दिख जाएगा, ठीक है। Log of f x base में a has to be greater than log of a to the power b base में ए। तो अब हमारे पास में एग्जैक्टली वैसा ही एक्सप्रेशन बन रहा है जैसे कि इसके पहले था, लेकिन अब मुझे यहां पर इसने दिया नहीं है कि ए वन से बड़ा है कि ए वन से छोटा है, तो अब मुझे सोचना पड़ेगा कि अगर ए वन से बड़ा हुआ तो मैं क्या लिखूं और अगर ए वन से छोटा हुआ तो मैं क्या लिखूं, ठीक है। तो यहां तक आने के बाद में आपको स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। अगर ए आपका नोन नहीं है तो आपको क्या बनाने पड़ेंगे, केसेस बनाने पड़ेंगे। केस वन क्या हो सकता है कि आपका ए ग्रेटर देन वन हो, और ए अगर आपका ग्रेटर देन वन है मतलब डायरेक्ट रिलेशन है। अगर आपका लॉग लेने पर बड़ा आंसर आ रहा है तो भाई ये इनपुट जो एफ एक्स है ना ये भी बड़ा ही होगा तभी ये आंसर आ पा रहा है, ठीक है। तो हम यहां पर बोलेंगे क्या कि आपका जो एफ एक्स है वो बड़ा होना चाहिए ए की पावर बी से। बात समझ में आ रही है? यह हमें लिखना पड़ेगा। लेकिन बाय चांस अगर यहां पे जो ए इन्वॉल्व है वो अगर केस टू वाला है तो क्या हो जाएगा? केस टू में हमें बोल रहे हैं कि आपका ए जो है वो जीरो और वन के बीच में है। समझो इस बात को, अगर ए आपका जीरो और वन के बीच में है तो क्या होगा?
इस केस में क्या होगा? इस केस में हम ये बोलेंगे कि यार आप लॉग हटाओ, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन हटाते समय ना साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर लेना, क्योंकि अगर आपका बेस यहां पे फ्रैक्शनल है तो ये अगर बड़ा आंसर आपको दिख रहा है ना तो ये इनपुट डेफिनेटली छोटा होगा, ये छोटा इनपुट होगा बी के ए टू द पावर बी के कंपैरिजन में, तभी यहां पर आंसर बड़ा आ पाया है। तो दोनों साइड से जब हम यहां पे लॉग हटाएंगे तो हमारे पास में क्या आएगा, f x is less than a की पावर बी। समझ रहे हो? हम इस तरीके से अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Now good thing is, good thing is कि ये एक्सप्रेशन देख के हमें अब और अच्छा लग रहा है, ये एक्सप्रेशन देख के हमें एक्चुअली अच्छा लग रहा है, क्योंकि आप यहां पर सोच के देखो कि आपके पास में अगर, अ, इक्वालिटी का साइन होता तो आप इसको कैसे सॉल्व कर रहे होते। जस्ट थिंक अबाउट इट। यहां पर अभी लॉग इक्वेशन तो हमने बहुत अच्छे से सॉल्व कर ली, ठीक है, और अगर मैं यहां पे सॉल्व करना ही चाह रहा होता, है ना, अ, what if equality is given to us, ठीक है, अगर इक्वालिटी होता तो हम कैसे सॉल्व कर रहे होते, आप उसके बारे में सोचो, आपको यहां पर एकदम से लॉग इनइक्वालिटी चमक जाएगी, ठीक है। ऑलराइट, व्हाट इफ इक्वालिटी, अगर इस एक्सप्रेशन में मेरे पास में इक्वालिटी होता तो मैं क्या सॉल्व कर रहा होता, log of f x base में a is equal to b अगर कोई मुझसे पूछ रहा होता तो मैं क्या बोलता, ये लॉग इक्वेशन में इसको एक्सपोनेंशियल में चेंज कर लेता हूं, तो एक्सपोनेंशियल में कैसे चेंज होगा ये, आप यहां पर a की पावर b के साथ में अपना इक्वेशन रेडी करोगे, है कि नहीं, यही करते हैं ना। नाउ गुड थिंग इज कि इनइक्वालिटी में भी आपके पास में यही एक्सप्रेशंस तो आ रहे हैं, समझ रहे हो। यहां पर हमने जो इतनी मेहनत करके extra log of a to the base a multiply करके यहां पे पावर को ऊपर चढ़ा के a to the power b generate किया, यार वो तो वैसे भी जनरेट होता है, वो तो वैसे भी जनरेट होता है। आप यहां पे a की पावर b कर देते हो ना, तो भी आपके पास में यहां पर जो है a की पावर b वाला एक्सप्रेशन आ जाता है, जो यहां पर अल्टीमेटली आया है लॉग के अंदर। लेकिन ये मैंने डिस्कस क्यों किया इनिशियली, क्योंकि मैंने इसके पहले जो आपके साथ में थ्योरी डिस्कस करी थी उसके अंदर मैंने दोनों साइड से लॉग हटाना सिखाया था। दोनों साइड से लॉग हटाना अगर हमें है तो हमें देखना होता है कि लॉग का बेस कैसा है। लॉग का बेस अगर वन से बड़ा है तो ultimately sign of inequality change मत करो, लेकिन लॉग का बेस अगर वन से छोटा है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करो। लेकिन फिर हमने रियलाइज किया कि ये मैं क्यों करूं, ये मैं दो स्टेप क्यों करूं हर सवाल में, जब मैं इनिशियली ही देख सकता हूं कि ए की पावर बी बनाना है। राइट हैंड साइड में ए की पावर बी ही बनना चाहिए। लॉग इसी तरीके से काम करता है, चाहे इक्वालिटी हो चाहे इनइक्वालिटी हो। लेकिन ध्यान क्या रखना है, आपका एलएचएस में तो एफ एक्स ही आएगा, आरएचएस में ए की बार बी ही आएगा, लेकिन sign of inequality greater than का आएगा कि लेस देन का आएगा, साइन ऑफ इनइक्वालिटी सेम रखना है कि चेंज करना है, यह डिपेंड करेगा कि आपका यहां पर ए कैसा है। सिंपल, अगर आपका ए ग्रेटर देन वन है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो भी थी क्वेश्चन में वही मेंटेन करके रखना। अगर आपके पास में फ्रैक्शन है तो फिर साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है उसको चेंज कर देना, ठीक है, सिंपल है ना। यहां पर अब मुझे जो है इतना कुछ ज्ञान इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं यहां पर लॉग इनइक्वालिटी काफी आसानी से सॉल्व कर पाऊंगा।
लेकिन यहां आके हमारा जो है लॉग का थ्योरी डिस्कशन खत्म नहीं होता है। एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात हमें अभी डिस्कस करनी है, अदरवाइज हमारे सॉल्व किए हुए सारे सवाल गलत हो जाएंगे। लगभग सारे सवाल हमारे गलत हो जाएंगे अगर हमने बस इतना ही इस्तेमाल किया तो। एक बात जो हमें यहां पर भूलनी नहीं है वो ये है कि लॉग कभी भी नेगेटिव इनपुट अलाउ नहीं करता है, और इस चीज को हम क्या बोलते हैं, डोमेन। लॉग का यहां पर जो डोमेन है वो क्या है कि भाई लॉग केवल ना पॉजिटिव इनपुट ही अलाउ करेगा। तो इस केस में लॉग को इनपुट क्या मिल रहा है उसका तो हमने डिस्कशन किया ही नहीं। देखो यहां पे ध्यान से, अभी लॉग को इनपुट तो एफ एक्स मिल रहा है ना, तो apart from these actual inequalities हमें डोमेन रेस्ट्रिक्शंस भी लिखने पड़ते हैं, अदरवाइज हम ऐसे आंसर बता रहे होंगे जहां पे ये इनइक्वालिटी तो ट्रू है, लेकिन जब एक्चुअली आप देखोगे तो यहां पर आपको इनपुट में नेगेटिव वैल्यूज मिल रही होंगी, जैसे कि हमारे लॉग इक्वेशंस को सॉल्व करते समय भी कुछ वैल्यूज जनरेट होते थे। लेकिन लॉग इक्वेशन जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में गिने चुने वैल्यूज आते हैं, हम उसको बैक सब्स्टिट्यूट करके चेक कर लेते हैं कि यार, अ, हमारे पास में जो, अ, इनपुट, जो हमारे पास में एक्चुअली आंसर्स आए हैं वो एक्चुअली इनिशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहां पर हमारे पास में बहुत सारे वैल्यूज आने वाले हैं, हम ऐसा एक एक करके चेक नहीं कर पाएंगे। So better would be to write down the domain restriction along with the actual inequality. तो डोमेन रिस्ट्रिक्शन क्या आएगा इसके अंदर, यहां पर आएगा कि आपके पास में एफ एक्स जो इनपुट है वो भाई जीरो से बड़ा होना चाहिए, इसके बिना तो हम बेसिकली क्वेश्चन सॉल्व करना भी स्टार्ट नहीं करेंगे। F x greater than zero होगा तब तो आती है बात यहां पे कि हम इनइक्वालिटी को सॉल्व करें, ठीक है। तो हमें क्या करना है अब, इन दोनों का इंटरसेक्शन फाइनली रिपोर्ट करना है। Even if this is the case कोई टेंशन नहीं है, हम यहां पर इनपुट की रिस्ट्रिक्शन तो हमेशा ही लिखेंगे, चाहे केस ये हो चाहे केस ये हो। इनपुट की रिस्ट्रिक्शन क्या है कि एफ एक्स अगर लॉग के अंदर लिखा है तो उसने ग्रेटर देन जीरो होना ही चाहिए, ठीक है। और इन दोनों को मानने वाली बातें जो होंगी, इनका जो इंटरसेक्शन होगा वो हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो अभी यहां पर हमने बहुत सारा डिस्कशन जो है, अ, वेरिएबल्स के टर्म्स में किया है। हो सकता है कि केवल 50% जनता को ही ये डिस्कशन समझ में आया होगा, ठीक है। और जो 50% जनता यहां पर अभी जो है जुड़ नहीं पाई होगी या फिर समझ नहीं पाई होगी, ठीक है, उन्होंने और एफर्ट्स लगाने चाहिए, ठीक है। अ, दूसरी बात मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं कि अगर आपको बाय चांस पहली बार में चीजें समझ में नहीं भी आती हैं, ठीक है, तो भी आपको बने रहना है, क्योंकि JEE का जो यहाँ पे जब भी डिस्कशन होगा ना, JEE लेवल के टॉपिक्स का जब भी डिस्कशन होगा तो दिक्कत तो महसूस होगी आपको, इतना आसान महसूस नहीं हो सकता है कि जितना आसानी से आपने अपना टेंथ का सिलेबस कंप्लीट किया है, ठीक है। सो यहां पर बने रहना सबसे ज्यादा जरूरी है, ठीक है। अगर आप किसी एक पॉइंट पे ये फील करते हो कि मेरे लिए अब ये चीजें ऊपर से जा रही हैं और आप अगर छोड़ना स्टार्ट कर दोगे तो you will be leaving out more than 50% of your JEE syllabus, ठीक है। तो कोई भी चीज अगर आपके दिमाग से ऊपर से जाती है, you still need to stay with it, you need to stick with it. आपको यहां पर सेशन दूसरी बार देखना पड़े तो दूसरी बार देखो, आपको अगर 10 एक्स्ट्रा सवाल करने पड़े बाकी कंपैरिजन में तब भी करो, लेकिन करो।
अगर इसके ऊपर एक अलग से लेक्चर डेडिकेटेड है jee लाइव डेली में तो उसका इंपॉर्टेंस है, ठीक है, ऑलराइट। लेकिन यहां पर जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो आपको शायद ज्यादा बेहतर तरीके से क्लियर होगा अभी हम जो यहां पे डिस्कस करना चाह रहे थे। पहले मुझे बताओ कि ये वाला आइडिया क्लियर है आपको कि अगर हमारे पास में लॉग की इक्वेशन होती है तो हम यहां पे बेस की पावर b बना के अपनी इक्वेशन में से लॉग हटाते हैं, ठीक है। तो ये लॉग को हटाने वाला आइडिया ऑलरेडी हमारे पास में है, तो अगर मेरे पास में दोनों साइड लॉग नहीं भी है तो भी मैं कंफर्टेबली इसको a की power b right hand side में बोल लूंगा, and it will be as good as removing log, removing log like this, ठीक है। डायरेक्टली हमारा ये वाला स्टेप जनरेट हो रहा है क्योंकि so we will be skipping these steps in our solutions. हम यहां पर डायरेक्टली a की पावर b वाला आइडिया इस्तेमाल करेंगे अपने सॉल्यूशंस के अंदर। तो यहां पर स्टार्ट करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर लाल कलर से लिखी हुई है, आपको ये जो डोमेन रिस्ट्रिक्शन है इनको कभी भी भूलना नहीं है, ठीक है। So let me explain all these points, है ना। ये वाला जो डिस्कशन है आप खुद से एक बार करके देखना, लेस देन के लिए भी वैसे डिस्कशन होगा जैसे कि ग्रेटर देन के लिए होता है, ठीक है। Alright, let us let us try to understand these things with this simple example, ठीक है। आपको यहां पर क्या दिया गया है, आपको दिया गया है कि log of 4x minus one should be greater than zero, और यहां पर बेस कितना दिया है, वन बाई फाइव के बराबर दिया है। आपको इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करके अपना आंसर निकाल के बताना है। तो जैसे ही आपके पास में एक लॉग इनइक्वालिटी आई है सॉल्व करने के लिए, मैं तो आपको कह रहा हूं कि सबसे पहले बिना कुछ सोचे समझे आपने क्या लिख देना चाहिए, डोमेन रिस्ट्रिक्शंस लिख देना चाहिए, क्योंकि उसके बिना तो हम सॉल्व ही नहीं करेंगे इनइक्वालिटी को। अगर आप यहां पर इस बात को नहीं मान रहे हो, डोमेन रिस्ट्रिक्शंस, ठीक है, क्या है यहां पर, लॉग के अंदर जो लिखा हुआ है, लॉग के अंदर जो लिखा हुआ है वो कैसा होना चाहिए, लॉग के अंदर लिखी हुई क्वांटिटी 4x minus one आपकी ग्रेटर देन जीरो होना ही चाहिए। अगर ग्रेटर देन जीरो है तो मैं इनइक्वालिटी सॉल्व करने की बात करूंगा, नहीं तो मैं बात भी नहीं करूंगा। बात समझ में आ रही? ठीक है, मैं तो इस इनइक्वालिटी को तभी सॉल्व करूंगा जब ये बात मानी जाएगी। और ये बात क्या है बेसिकली कि आपका जो x है वो ग्रेटर देन वन बाय फोर होना चाहिए, ठीक है। ग्रेटर देन वन बाय फोर में फिर हम यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो कि कुछ वैल्यूज तो हम यहाँ पे डायरेक्टली कैंसिल आउट कर पा रहे हैं, जैसे कि ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो आपका आंसर आ गया बेसिकली। समझ रहे हो, ऑप्शन एलिमिनेशन से आप ऑलरेडी आंसर तक पहुंच चुके हो, क्योंकि आप ये बोल रहे हो कि भाई इसके बिना तो हम बात ही नहीं करेंगे, x has to be greater than one by four. ये बोल रहा है कि माइनस इन्फिनिटी तक जा सकता है, ये बोल रहा है माइनस इन्फिनिटी तक जा सकता है, कहां से जा सकता है, जीरो भी अलाउड नहीं भाई इसके अंदर, जीरो भी जाना अलाउड नहीं है, आप माइनस इन्फिनिटी तक तो बिल्कुल नहीं ले जा सकते, और जीरो और फोर के बीच में भी यहां पर जो है हम अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। It has to be greater than one by four, तो, तो हम यहां पे क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अब ये कंडीशन के साथ में मैं सॉल्व करना स्टार्ट करता हूं एंड लेट अस चेक कि हमारा बी आंसर कैसे आता है, ठीक है। सो अब यहां पर सॉल्व करना जब स्टार्ट करूंगा तो मैं यहां पर क्या करूंगा, बिल्कुल वही वाला आइडिया इस्तेमाल करूंगा जो हमने अभी पीछे थ्योरी में डिस्कस किया है। क्या आइडिया था वहां पे कि आपका जो एफ एक्स है, आपका जो एफ एक्स है which is four x minus one in this case, ठीक है, वो एल एच एस में रहेगा। आर एच एस में आपके पास में ए की पावर बी जनरेट होने वाला है। क्या जनरेट होता है आपका? ए की पावर बी, है ना। क्या जनरेट होता है? ए की पावर बी, मतलब बेस की पावर वहां पर जो भी नंबर लिखा हुआ है वो आपको यहां पे जनरेट करना है। तो ये जनरेट हो जाएगा आपका राइट हैंड साइड में वन बाय फाइव की पावर जीरो। लेकिन अब मैं क्या ध्यान रखूंगा, मैं किस बात का ध्यान रखूंगा कि यहां पर आपके पास में क्योंकि बेस फ्रैक्शन है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो था क्वेश्चन में उसको मैं चेंज करूंगा। ये चेंज क्यों करना होता है उसका हमने बहुत ज्यादा डिटेल डिस्कशन रिक्वायर्ड से बहुत ज्यादा डिटेल डिस्कशन थ्योरी में किया है। आप पीछे जाके एक बार फिर से उसको देख सकते हैं अगर आपको अभी भी क्लियर नहीं हुआ है कि साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करने का इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि भाई आपका ग्राफ डिक्रीजिंग है, आपका ग्राफ डिक्रीजिंग है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे हाँ जो है वन से छोटा बेस का डिस्कशन कर रहे होते हो तो आपको रिवर्स में रिलेशन मिलता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो हमने यहाँ पे रिवर्स में रिलेशन कैसे जनरेट किया, उसको यहाँ पे आउटपुट के लिए ग्रेटर देन चाहिए था तो इनपुट में लेस देन का रिलेशन होना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, आप यहां पर इतनी सी बात ध्यान रखो, अगर आपको वाकई जो है समझ में नहीं आया है तो आप इतनी सी बात ध्यान रखो कि आपको यहां पर बेस छोटा दिख रहा है तो सॉल्व करते समय साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करेंगे, ठीक है। साइन ऑफ इनइक्वालिटी हम यहाँ पे चेंज कर रहे हैं तो हमारे पास में हो क्या जाएगा, four x minus one should be less than one by five की पावर जीरो तो वन ही होता है, तो इसका मतलब four x should be less than two हो जाएगा और एक्स आपका यहाँ पे लेस देन वन बाई टू हो जाएगा। तो ग्रेटर देन वन बाई फोर हम यहाँ पे जो है लेके चल रहे हैं। आपको अल्टीमेटली यहाँ पे x less than one by two inequality ने सॉल्व करके बताया, इनइक्वालिटी ने आपको यहाँ पे सॉल्व करके बताया कि x की वैल्यू वन बाई टू से कम होनी चाहिए, लेकिन आप अगर डोमेन रिस्ट्रिक्शन नहीं देखते तो आपका आंसर ए आता और फिर वहां पे गलती हो जाती। अगर आप केवल इनइक्वालिटी को सॉल्व करोगे, भले ही आपने सही सॉल्व करी है इनइक्वालिटी, उससे फर्क नहीं पड़ रहा है, आपका आंसर अभी भी गलत आ रहा है अगर आपने डोमेन रिस्ट्रिक्शन को इनकॉर्पोरेट नहीं किया है तो। इसके बिना तो आपको बात ही नहीं करनी है, डोमेन रिस्ट्रिक्शन के बिना आपको यहां पर लॉग इनइक्वालिटी की बात स्टार्ट भी नहीं करनी है, ठीक है। देखिए यहां पर पहले हमने रिस्ट्रिक्शन की बात करी, फिर इनइक्वालिटी को सॉल्व करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो हमारा आंसर यहां पे बी इस तरीके से निकल कर आता है। I hope अब सारे बच्चों को यहां पर जो है अच्छे तरीके से लॉग इनइक्वालिटी क्लियर हो गई होगी। Let us try to solve few more questions, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, देखिए सारे बच्चे एक बार। इस सवाल में फिर से आपके पास में एक लॉग के अंदर लिखा हुआ फंक्शन एफ एक्स है, इसका बेस लेकिन सेवन है, इसका बेस सेवन है एंड लेस देन और इक्वल टू वन आपको यहां पे सॉल्व करना है। ऑलराइट, सो यहां पर हम जो है डोमेन रिस्ट्रिक्शन के बिना तो बात ही नहीं करते ना। सबसे पहले तो आप मुझे बताओ कि डोमेन यहां पर रिस्ट्रिक्ट कैसे हो रहा है।
डोमेन यहां पे रिस्ट्रिक्ट कैसे हो रहा है, आपका जो लॉग के अंदर लिखा हुआ क्वांटिटी है x square minus four x minus five, भाई वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। ये आपका डोमेन डिफाइन कर रहा है। और फिर इनइक्वालिटी इनमें से ही कुछ पॉइंट्स में सेटिस्फाई कर रही होगी तो हम इनमें से ढूंढ लेंगे कि फर्दर यहां पर जो है आपको कम करना है क्या, ठीक है। तो हमारे पास में जो पहला कंडीशन ये है कि भाई ये इनइक्वालिटी सही तो हो पहले, ये इनइक्वालिटी सही कब होगी, मतलब सही मतलब बेसिकली एग्जिस्ट तो करे करेक्टली, करेक्टली एग्जिस्ट करेगी तो, तो हम उसको सॉल्व करेंगे, तो एग्जिस्ट कब करेगी वो होता है आपका डोमेन रेस्ट्रिक्शन, ठीक है। और यहां पर आएगा हमारे पास में क्या, x minus five into x plus one has to be greater than zero. Wavy curve method अगर हम लगाते हैं यहाँ पे माइनस और plus minus one plus five, so plus minus plus की मदद से हम देखते हैं कि भाई पांच से बड़ा आंसर या फिर माइनस वन से छोटा आंसर हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पांच से बड़ा आंसर या फिर माइनस वन से छोटा आंसर हम यहां पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इनके बीच में तो अगर कोई मुझे आंसर बताएगा मैं मना कर दूंगा। अगर आप बोलोगे इनइक्वालिटी सॉल्व करके कोई आंसर माइनस वन और फाइव के बीच में आ रहा है मैं मना कर दूंगा, ये तो मैं ले ही नहीं सकता, क्योंकि लॉग तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो आप इनइक्वालिटी कहां से उसको रेडी करके बताओगे, ठीक है। अब यहां पे इनइक्वालिटी सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Now we are actually solving the question, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि log of x square minus four x minus five base में seven has to be less than और इक्वल टू वन। तो यहां पर सॉल्व करते समय अब आपको सेवन की पावर वन बनाना है, तो एलएचएस में तो आपका फंक्शन ही रहेगा x square minus four x minus five, R H S में तो पक्के से आपका सेवन की पावर वन जाएगा। साइन ऑफ इनइक्वालिटी का क्या करेंगे वो सोच के आपको यहां पर जो है लगानी है, है ना। यहां पे दो सेकंड आपको देना पड़े एक्स्ट्रा तो दो, लेकिन यहां पर सोचो हम जिसको सॉल्व कर रहे थे उस लॉग का बेस वन से बड़ा है, तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है वही रखो, चेंज करने की जरूरत नहीं है, जो है वही रखो, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब यहां पर आप सेवन को लेफ्ट हैंड साइड में लेके आते हो तो कितना हो जाएगा, x square minus four x minus twelve should be less than और इक्वल टू जीरो, मतलब फैक्टराइज हो जाएगा x minus six into x plus two should be less than और इक्वल टू जीरो, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका क्या, माइनस टू और सिक्स प्लस माइनस प्लस, यहां पे माइनस टू और सिक्स हम इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन ये आंसर क्या है, ये इनइक्वालिटी का आंसर है, और ये आंसर क्या है कि अलाउड क्या क्या है। तो हमें अब यहां पे फाइनल आंसर कैसे मिलेगा, जैसे कि यहां पर हमने लिखा था फाइनल आंसर हमें मिलता है इन दोनों की इंटरसेक्शन वैल्यू, जो एक्चुअल इनइक्वालिटी का सॉल्यूशन है और जो डोमेन रिस्ट्रिक्शन का सॉल्यूशन है, उन दोनों का इंटरसेक्शन करके हमें यहां पर अपना फाइनल आंसर मिलता है, ठीक है। Alright, so let us do that, let us try to find the intersection now. हमारे पास में एक सिंगल नंबर लाइन के ऊपर क्या क्या है, बहुत सारे क्रिटिकल पॉइंट्स हैं। एक हमारे पास में माइनस टू है, फिर माइनस वन पीछे वाले से है, then we have five and then we also have six, then we have five, then we have also six, ठीक है। अब यहां पर आप इंटरेस्टिंगली देख सकते हो कि माइनस टू और सिक्स तो एक्चुअली इंक्लूड किए जा सकते हैं, लेकिन ये इंक्लूड नहीं हो रहे थे। माइनस वन क्योंकि यहां पे इक्वलिटी का साइन नहीं था, माइनस वन और फाइव एक्चुअली इंक्लूड नहीं हो पाएंगे, ठीक है। अब यहां पे हम अपने मार्किंग्स कर लेते हैं, ठीक है। एक तो है माइनस टू से लेकर सिक्स तक, इसके बाहर जाना अलाउड नहीं है इस रिस्ट्रिक्शन के हिसाब से, और ये रिस्ट्रिक्शन बोल रही है कि भाई आपको माइनस वन के पीछे रहना पड़ेगा, माइनस वन के पीछे रहना पड़ेगा या फिर पांच के आगे रहना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें अगर इंटरसेक्शन चाहिए होता है तो हम इंटरसेक्शन कैसे फाइंड करते हैं? जहां पर भी आपको दो, दो चीजों का इंटरसेक्शन ले रहे हैं तो दो हॉरिजॉन्टल लाइन सर्च करना है। दो हॉरिजॉन्टल लाइन आपकी यहां आ रही है और यहां आ रही है, तो आपका ओवरऑल आंसर क्या बनेगा? आपका ओवरऑल आंसर बनेगा कि आप x बिलोंग करवा सकते हो माइनस टू से लेके माइनस वन यूनियन फाइव से लेके सिक्स, ठीक है। ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट भी यहां पर ध्यान से लगाएं सारे बच्चे। माइनस टू और सिक्स पे क्लोज आएगा और माइनस वन और फाइव पे ओपन आएगा, ठीक है। So A becomes our correct answer. बात समझ में आई? केवल इनइक्वालिटी सॉल्व नहीं करना है, आपको डोमेन रिस्ट्रिक्शन भी सॉल्व करना है और इन दोनों का जो इंटरसेक्शन है, क्योंकि दोनों की बात माननी पड़ेगी, पहले तो क्वेश्चन सही हो और क्वेश्चन सही है तो इनइक्वालिटी सही हो, ठीक है। तो इनइक्वालिटी का आंसर ये है और क्वेश्चन का बेसिकली पॉसिबिलिटी ये है, तो हमारा आंसर ओवरऑल यहाँ पे ए बना। और यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस, इसके अंदर लॉग के अंदर लॉग लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन में लॉग के अंदर लॉग लिखा हुआ है, ट्राई करें सारे बच्चे, कैसे होगा ये? यस, यहां पर फिर से अगर मैं डोमेन रेस्ट्रिक्शन की बात करूं तो मुझे एक्चुअली दो लेवल पे डिस्कशन करने पड़ेंगे, क्योंकि इस बार लॉग के अंदर एक और लॉग है, ठीक है। तो पहली बात तो इस लॉग को दिक्कत हो सकती है, इस लॉग को दिक्कत होगी अगर ये क्वांटिटी नेगेटिव हो जाएगी तो। तो सबसे पहला डोमेन रेस्ट्रिक्शन जो मैंने लिखना चाहिए, it is x square plus x upon x plus four, this has to be greater than zero. ये मैंने पहला डोमेन रिस्ट्रिक्शन लिखना चाहिए। लेकिन आप अगर ध्यान से देखो तो इस लॉग को कब दिक्कत होगी? इस लॉग को दिक्कत होगी जब इसका इनपुट नेगेटिव हो जाएगा, तो हम वो भी नहीं होने देना चाह रहे हैं। ये भी हमारे पास में क्या है, रिस्ट्रिक्शन है कि भाई इस लॉग का इनपुट क्या है, तो इस लॉग का इनपुट है लॉग बेस में सिक्स वाला, जिसमें x square plus x upon x plus four लिखा हुआ है, वो कैसा होना चाहिए, वो भी आपका ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। This is the second level of restriction. और कोई रिस्ट्रिक्शन है? और कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, ठीक है। दो लॉग है, दोनों की रिस्ट्रिक्शन हमने लिख ली। अब हम एक्चुअली इनइक्वालिटी सॉल्व करना स्टार्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहां पे अगर इनइक्वालिटी सॉल्व करना स्टार्ट करूंगा तो देखो यहां पर क्या होगा, आपके पास में इनइक्वालिटी सॉल्व करना है, ठीक है। तो कैसे सॉल्व होती है आपकी इनइक्वालिटी? सॉल्व होती है जब आपका बेस की पावर जीरो आप यहां पे राइट हैंड साइड में क्रिएट करोगे तो आपका पहला वाला लॉग यहां पे इसका मतलब इनइक्वालिटी से हट रहा है। हम एक एक करके लॉग वाली इनइक्वालिटी सॉल्व कर रहे हैं, मतलब क्या कर रहे हैं, लॉग को एक एक करके हटा रहे हैं, ठीक है। तो अब यहां पर बचेगा क्या, आपका एफ एक्स बचेगा। लॉग के अंदर जो क्वांटिटी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, एफ एक्स, ठीक है। तो आपका एल एच एस में तो एफ एक्स बचेगा, which is, which is log six base वाला, which is x square plus x upon x plus four. R H S में आपके इसमें आएगा वन बाई रूट थ्री की power zero, one by root three की पावर जीरो। अब यहां पर सोच के बताओ कि आपका साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है वही रखूं या चेंज करूं। साइन ऑफ इनइक्वालिटी जो है यहां पे लेस देन का है, तो मैं क्या करूंगा, यहां पे ग्रेटर देन के साथ में अब आगे सॉल्व करना स्टार्ट करूंगा। ग्रेटर देन के साथ में क्यों सॉल्व करूंगा, क्योंकि वन बाई रूट थ्री जो बेस था उस लॉग के लिए जो बेस था one by root three, one by root three कैसा होता है, वन से छोटा होता है, root three is one point seven something, ठीक है। तो वन अपॉन वन पॉइंट सेवन करोगे तो आपको फ्रैक्शनल क्वांटिटी मिलेगी, ठीक है। तो फ्रैक्शनल बेस का डिस्कशन क्योंकि चल रहा था और मैंने फ्रैक्शनल बेस वाले लॉग को अभी यहाँ पे जो है पिक्चर से हटाया है, तो मुझे सॉल्व करते समय इनइक्वालिटी को चेंज करना है। यहाँ पे लेस देन था तो मैंने यहाँ पे ग्रेटर देन कर दिया। And now I have something like this कि log of x square plus x upon x plus four has to be greater than one. अब फिर से मेरे पास में एक लॉग इनइक्वालिटी ही है, लेकिन इस बार मैं एफ एक्स किसको बोलूंगा, इस बार मैं एफ एक्स इसको बोलूंगा, ठीक है। और इसको एफ एक्स बोल के मैं यहां पे सिक्स की पावर वन करने वाला हूं। क्या करूंगा, सिक्स की पावर वन। आर एच एस में आएगा सिक्स की पावर वन, एल एच एस में क्या बचेगा, आपका अंदर वाला एफ एक्स बचेगा, x square plus x, x square plus x, नीचे आएगा आपके उसमें एक्स प्लस फोर, ठीक है। और ग्रेटर देन कितना हो जाएगा, इस बार मैं साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज नहीं करूंगा ना, ग्रेटर देन हो जाएगा सिक्स की पावर वन, क्योंकि इस बार जो मैं लॉग हटाने की कोशिश कर रहा हूं मेरे इनइक्वालिटी से, उसका बेस वन से बड़ा है। तो मैं अगले स्टेप में जब लॉग हटा रहा हूं, एक्सपोनेंशियल में मैं अपनी जो है इनइक्वालिटी को ले जा रहा हूं, तो यहां पर मेरा साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज होने वाला नहीं है, it is still going to be the same, ठीक है। लेस देन से ग्रेटर देन हुआ था, ग्रेटर देन से ग्रेटर देन ही रहेगा। अब ये जो क्या है, ये हमारा वेवी कर्व से सॉल्व होने वाला है, ये तो रैशनल इनइक्वालिटी हो गई ना। इसलिए सबसे पहले आपको यहां पर क्या पढ़ाया गया था, वेवी कर्व मेथड सबसे पहले पढ़ाया गया था, क्योंकि आप चाहे मॉडुलस इनइक्वालिटी सॉल्व कर रहे हो, चाहे आप यहां पे, अ, लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व कर रहे हो, अल्टीमेटली आपको क्या सॉल्व करना पड़ता है, वेवी कर्व मेथड वाला इनइक्वालिटी, रैशनल इनइक्वालिटी या फिर पॉलिनोमियल इनइक्वालिटी सॉल्व करने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। सो इसलिए वेवी कर्व मेथड तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, वो तो सारे बच्चों को आना ही चाहिए। So what we are getting from here is something like this, ठीक है। Minus six is greater than zero, आप यहाँ पे एलसीएम लेते हो तो क्या हो जाएगा, x square plus x minus six x minus twenty four upon कितना आ रहा है, x plus four has to be greater than zero. और अगर आप यहां पर फर्दर सोचोगे तो क्या ये ऊपर कुछ अच्छा बना, X square minus five x minus twenty four upon कितना आ रहा है, x plus four has to be greater than zero, ठीक है। X square minus five x minus twenty four, तो ट्वेंटी फोर को हम क्या बोल सकते हैं, थ्री इंटू एट है ना, एक्स स्क्वायर माइनस, हाँ तो एट और थ्री के साथ में फैक्टराइज हो जाएगा, एट और थ्री के साथ में फैक्टराइज होगा तो कितना होगा, आ, ये हो जाएगा हमारा x minus eight into x plus three, yes, और नीचे आ जाएगा हमारे पास में x plus four. So if I have to solve this inequality, मेरे पास में सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, अब फटफट मार्क कर लेते हैं। मेरे पास में एक क्रिटिकल पॉइंट माइनस फोर है, एक माइनस थ्री है और एक प्लस एट है। तो प्लस माइनस प्लस माइनस अगर मैं करता हूं तो मेरे पास में आएगा एट से बड़ा या फिर माइनस फोर और थ्री के बीच में। ये तो मेरे इनइक्वालिटी का आंसर है। क्या अभी यहां पर हमारा आंसर आ गया है? माइनस फोर से थ्री एंड एट से इंफिनिटी, ये दिख तो रहा है, लेकिन अभी क्या हमने इसी को अपना आंसर बोल देना चाहिए? Interestingly in this question yes. अभी आप देख सकते हो कि भाई ये तो सॉल्व ही नहीं किया सर ने, सर ने तो अभी केवल इनइक्वालिटी सॉल्व करी है, अभी तो हमें दो दो डोमेन रिस्ट्रिक्शन के ऊपर भी काम करना है, अभी मुझे ये भी सॉल्व करना है, फिर मुझे ये भी सॉल्व करना है, और फिर ये जो आंसर आया है इसका जो आंसर आएगा और इसका भी जो आंसर आएगा, उन तीनों का इंटरसेक्शन मेरा फाइनल आंसर होगा। बात समझ में आ रही है? कायदे से तो ये करना चाहिए, कायदे से ये करना चाहिए, लेकिन हम अगर थोड़ी सी होशियारी दिखाएंगे तो हमें एक्चुअली पता चलेगा कि ये एडिशनल मेहनत करने की जरूरत नहीं है। पॉइंट पकड़ में आ रहा है? ये एडिशनल मेहनत करने की जरूरत एक्चुअली नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपने देखो यहां पे सॉल्व करते करते एक ये इनइक्वालिटी इनकॉर्पोरेट ऑलरेडी कर ली है। Log of this expression to the base 6 आपने सॉल्व कितना किया है? आपने सॉल्व किया ग्रेटर देन 1। तो अगर आप ऑलरेडी ग्रेटर देन 1 सॉल्व कर रहे हो तो ग्रेटर देन 0 अलग से सॉल्व करने की जरूरत है क्या? जो इनइक्वालिटी यहां पे एग्जिस्ट कर रही है, ये जो हमारे पास में आंसर्स आ रहे हैं, ये आंसर्स यहां पर क्या ध्यान रखेंगे? वो इस इनइक्वालिटी का तो ध्यान रखेंगे ना, क्योंकि इसी को सॉल्व करके आंसर आया वो। तो इस इनइक्वालिटी का अगर ध्यान रखा जा रहा है तो बाय डिफॉल्ट क्या इस इनइक्वालिटी का भी ध्यान रखा जा रहा है? बहुत ही बढ़िया बात है। तो इसका तो ध्यान वैसे भी रखा जा रहा है। हम यहां पे ग्रेटर देन 0 चाह रहे थे ताकि लॉग को दिक्कत ना हो, और भाई सॉल्व इनइक्वालिटी सॉल्व करने के लिए तो यहां पे कंडीशन एक्चुअली और बेहतर है। इनइक्वालिटी आपको बोल रही नहीं ये तो 1 से बड़ा होना चाहिए, तो 0 से बड़ा लॉग बोलेगा बढ़िया बात है, तुमको 1 से बड़ा चाहिए, हमको तो 0 से बड़ा ही चाहिए था, ठीक है। तो बोलेगा डोमेन रिस्ट्रिक्शन लग गई, कोई टेंशन नहीं है, डोमेन रिस्ट्रिक्शन लग गई, कोई टेंशन नहीं है, इसको अलग से सॉल्व मत करो, क्योंकि इससे क्या होगा बताएं, इससे आपको एडिशनल आंसर्स मिलेंगे। कम आंसर्स यहीं पे हैं, ये जो है ये कम है, आपको डोमेन रिस्ट्रिक्शन से ज्यादा आंसर मिलेंगे, लेकिन अल्टीमेटली ज्यादा आंसर और कम आंसर का इंटरसेक्शन क्या आएगा, कम आंसर।
ज्यादा आंसर और कम आंसर का इंटरसेक्शन क्या आएगा, कम आंसर, ठीक है। तो कम आंसर ही है हमारे पास में, तो यही आंसर होना चाहिए। और एक चीज यहां पे नोटिस करो, हमारे पास में और एक डोमेन रिस्ट्रिक्शन था कि ये आपका जो फ्रैक्शन है ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, बट अगले पेज पे देखो हम जो सॉल्व कर रहे हैं वो क्या है, वही वाला फ्रैक्शन ग्रेटर देन सिक्स सॉल्व कर रहे हैं। तो अगर वही वाला फ्रैक्शन आप ग्रेटर देन सिक्स सॉल्व कर रहे हो तो फिर ग्रेटर देन जीरो तो ऑलरेडी इनकॉर्पोरेटेड है उसके अंदर। बाय डिफॉल्ट ये आपकी इनइक्वालिटी ट्रू है for these values. For these values this restriction is automatically done and this restriction is also automatically done. So we can save some efforts and we can say कि भाई इनको सॉल्व मत करो, जो आ गया है वही आपका करेक्ट आंसर। पॉइंट पकड़ में आ रहा है? इस क्वेश्चन में डोमेन रिस्ट्रिक्शन हमने लिखी तो है लेकिन सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी, लेकिन इसके पहले वाले क्वेश्चन में जरूरत पड़ी थी, इसके पहले वाले क्वेश्चन में जरूरत पड़ी थी, ठीक है। तो इसलिए आप डोमेन रिस्ट्रिक्शन तो लिखो, है ना, सॉल्व करना है कि नहीं करना वो आप थोड़ा सा दिमाग लगा लेना, ठीक है, बात समझ में आ रही है। सॉल्व करना है कि नहीं करना वो आप यहाँ पे देख लेना। जैसे इस सवाल में सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ रही थी। And now comes a very brilliant question, ठीक है। यहां पे बेस में एक्स आ गया, इसके पहले बेस में हमने वन बाई रूट थ्री देखा, वन बाई फाइव देखा, सेवन देखा, सिक्स देखा, है ना, याद आ रहा है ये सारे क्वेश्चन। अब एक्स आ गया तो अब क्या करेंगे, अगर लॉग हम इनइक्वली सॉल्व करना चाह रहे हैं और बेस में एक्स आ गया तो क्या करेंगे, ट्राई करें सारे बच्चे। यहां पर ऑब्वियसली मुझे केसेस बनाने पड़ेंगे, there is no other way out, मुझे यहां पे केसेस बनाने ही पड़ेंगे। मैं यहां पर सबसे पहले तो डोमेन रिस्ट्रिक्शन लिख ही लेता हूं, ठीक है, इस, इससे तो हम बचने वाले नहीं हैं। डोमेन रेस्ट्रिक्शन जो है ये तो मुझे लिखने ही पड़ेंगे ना। Okay, so let us first write this down. सबसे पहली बात जो आपको यहां पर नजर आती है that is six minus x should be greater than zero. Six minus x should be greater than zero मतलब basically x should be greater than six. Oh okay, x should be less than six. देखना जरा ध्यान से, x should be less than six, तब जाके इसका डिफरेंस जो है आपका ग्रेटर देन जीरो आएगा। X should be less than six, this is the first inequality that, that we need to uh, obey, है ना, if you want to write the final answers. And second thing is कि यार x इस बार ना आपका बेस में भी है, तो आपको बेस वाले जो रिस्ट्रिक्शंस होते हैं उनको भी यहां पे इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। बेस वाले रिस्ट्रिक्शंस क्या होते हैं कि आपका जो बेस है वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और वो वन नहीं होना चाहिए। तो basically we are working under three restrictions now. हमारा जो यहां पे आंसर आना चाहिए वो पहली बात तो जीरो से बड़ा होना चाहिए, छह से छोटा होना चाहिए और वन नहीं होना चाहिए। तो यहां पे कुछ कुछ चीजें तो कैंसिल कर सकते हो डायरेक्टली। ये क्या बकवास आंसर है, है ना, ये भी बकवास है।
समझ रहे हो एलिमिनेशन कितना आसान हो जाता है अगर आप यहां पे रिस्ट्रिक्शन देख लो तो। माइनस थ्री से टू क्यों होगा, माइनस तो जा ही नहीं सकता, ये वाली रिस्ट्रिक्शन मना कर देगी। और ये वाला क्यों कैंसिल कर दिया मैंने, जीरो से बड़ा और छह से छोटा, जीरो से बड़ा और छह से छोटा तो यहां पर इसने दिया है, लेकिन वन भी दे दिया उसने। मुझे पता है कि वन तो मेरे आंसर में आना ही नहीं चाहिए, तो ये भी कट गया, तो भाई आंसर तो हमारा वन से लेकर टू ही आना चाहिए इसका मतलब। लेकिन नन ऑफ दीज भी है, तो यहां पर थोड़ा और केयरफुल रह के आपने सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि नन ऑफ दीज आंसर हो, ठीक है। सो हम यहाँ पे सॉल्व तो करेंगे इसको, है ना। अगर बेसिकली नन ऑफ दीज नहीं होता, कुछ और होता और तब भी वो कैंसिल हो गया होता तो भी हम सॉल्व करते हैं, ऐसा नहीं है ना। लेकिन यहाँ पे जो है काफी कॉन्फिडेंस आ रहा है ना हमें कि यार हमें दिख रहे हैं अभी आंसर्स कौन कौन से नहीं होने चाहिए, एटलीस्ट वो हमें यहाँ पे अपफ्रंट दिख जा रहे हैं, ठीक है। तो बढ़िया बात है यहां पर आपको। लेकिन अब जो यहां पर आइडिया इस्तेमाल करना है वो ये है कि भाई आपका अगर बेस वन से छोटा है तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज करना है, बेस अगर वन से बड़ा है तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी मेंटेन करना है। और आपका एक्स क्या है वो तो आपको खुद को नहीं पता, वही तो आप फाइंड कर रहे हो, तो आपको कैसे पता कि एक्स आपका वन से बड़ा है कि वन से छोटा है? तो हम यहां पे इसलिए केसेस बनाएंगे कि लेट अस अज्यूम कि we have the first case, let us assume that we have case one where x is greater than 1. If this is the condition that we are following, then I can solve this very easily. Then in that case आपका जो fx है that has to be greater than x का स्क्वायर, है ना, x की पावर टू। देखो ये तो मुझे क्रिएट करना ही है, मुझे बस प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं केस नहीं लूंगा तो मुझे पता नहीं चलेगा कि मैं sign of inequality greater than का लगाऊं कि लेस देन का लगाऊं। लेकिन जैसे मैंने केस क्रिएट कर लिया ग्रेटर देन वन वाला, तो मुझे अब यकीन है कि मैं यहां पर जो है ग्रेटर देन की मदद से ही अपना आंसर निकालने वाला हूं, ठीक है। तो ये आपका इनइक्वालिटी क्या बन रहा है, ये बनेगा आपका x square plus x minus six less than zero, है ना। एक्स स्क्वायर किस साइड है, लेस देन वाली साइड है, सबको मैं राइट हैंड साइड में लेके गया, मतलब लेस देन वाली साइड लेके गया। तो ये हो जाएगा आपका कितना, x plus three into x minus two has to be less than zero, ठीक है। तो वेवी कर्व मेथड यहाँ पे अप्लाई करते हैं। वेवी कर्व मेथड अगर हम अप्लाई करेंगे तो हमारे पास में क्रिटिकल पॉइंट्स आ रहे हैं माइनस थ्री और दो, ठीक है। सो प्लस माइनस प्लस, ठीक है, आप यहाँ पे लोगे और आपका यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा फिर माइनस थ्री से टू आएगा क्या? नहीं, वो तो हम मना कर चुके हैं ना। और वैसे भी यहां पर अभी हमने जो है ये बात नोटिस करना चाहिए, देखो यहां पे इसका मतलब ऑप्शन ये अच्छे थे, ये ऑप्शन अच्छे थे। अगर किसी ने यहां पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया, केवल इतना ही सॉल्व किया, तो उसको लगेगा यार वेवी कर्व मेथड से माइनस थ्री से टू आंसर आ रहा है, बी मार्क कर देते हैं। नहीं, पहली बात तो आप जो केस सॉल्व कर रहे हो वही केस ग्रेटर देन वन वाला है, तो आपको इसकी तो बात माननी पड़ेगी ना, इसकी बात मानने के बाद ही ये सब चालू चालू हुआ है फंडा, ठीक है। तो आपको इसको भी यहां पे लिखना पड़ेगा, आपको बेसिकली यहां पे बोलना पड़ेगा कि भाई वन से बड़े वाले ही एक्चुअली आपको इस केस के अंडर अलाउड थे, और आप यहां पे बताना चाहते हो आंसर माइनस थ्री से लेके प्लस टू तक, तो आप क्या करोगे, दोनों की बात यहां पे अल्टीमेटली मानोगे, ठीक है। आपको यहां पर इंटरसेक्शन में क्या मिल रहा है, वन से लेके टू, ठीक है। And if we Uh, if we look at this particular interval, यहां पर आपकी सारी रिस्ट्रिक्शंस भी एक्चुअली फॉलो हो रही हैं। 6 से छोटा है, बहुत बढ़िया बात है, 1 इंक्लूडेड नहीं है, 1 पे देखो ओपन ब्रैकेट इंक्लूडेड नहीं है, और आपका जो वैल्यू है वो 0 से ही बड़ा है। तो सारी डोमेन रिस्ट्रिक्शंस बेसिकली 1 से लेकर 2 में फॉलो हो रही हैं। लेकिन अभी ये तो आपका केस 1 था, केस 2 में क्या सीन बनेगा? आपका जो केस 2 एक्चुअली बनेगा है ना, वहां से शायद नो सॉल्यूशन आ रहा होगा, ऐसा मैं सोच रहा हूं। वहां से नो सॉल्यूशन आ रहा होगा क्योंकि मेरा तो आंसर आ चुका है, 1 से लेकर 2 ही मेरे ख्याल से मेरा आंसर है, ठीक है। हालांकि कॉन्फिडेंस तो है नहीं हमें कि क्योंकि यहाँ नन ऑफ दिस भी है, तो कुछ कह नहीं सकते कि 1 से 2 ही आएगा या और भी कुछ आ सकता है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर जो है सॉल्व तो करना पड़ेगा हमें, बहुत ही सीरियसली सॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं केस 2 मान के चलता हूँ कि मेरा जो x है वो कैसा है, वो 0 और 1 के बीच में, मतलब वो x एक फ्रैक्शनल क्वांटिटी है। तो आप यहाँ पे फिर से x का स्क्वायर तो बनाओगे, लेफ्ट हैंड साइड में भी आपका 6 माइनस एक्स जो फंक्शन है वही बचेगा, ठीक है, 6 माइनस एक्स ही फंक्शन आपका बचने वाला है। लेकिन अब क्या हो जाएगा, साइन ऑफ इनइक्वलिटी आपका चेंज हो जाएगा। यहाँ पे ग्रेटर देन था क्वेश्चन में तो लेस देन हो जाएगा, ठीक है, ऑल राइट। तो इस बार एक्स स्क्वायर कहाँ है, ग्रेटर देन वाली साइड है। तो मैं जब यहाँ पे, अ, क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी क्रिएट कर रहा हूं तो मेरे पास में क्या आ रहा है, x square plus x minus six greater than 0 आ रहा है, ठीक है। ये फैक्टराइज तो वैसे ही होगा, x plus three into x minus two, है ना, कैसा हो जाएगा ये, ग्रेटर देन 0। तो आपके इसमें अब क्या हो रहा है, ये बनेगा, अ, माइनस थ्री और ये बनेगा 2, ठीक है, प्लस माइनस प्लस। तो ग्रेटर देन का मतलब क्या है, आप प्लस वाला रीजन सेलेक्ट करोगे 2 से बड़े या फिर माइनस तीन से छोटे। लेकिन आप जो केस सॉल्व कर रहे थे वो तो इतना सा था, 0 से लेकर 1 में आप ढूंढना चाह रहे थे कि क्या 0 से लेकर 1 में कोई आंसर हो सकते हैं क्या। आपने यहां पे केस जो क्रिएट किया है उसका मतलब क्या है कि let us, let us try to find कि 0 और 1 के बीच में कुछ हो सकता है क्या। तो मान लेते हैं कि 0 और 1 के बीच में हमारा x है, तो अगर हमने ये माना है तो फिर इस तरह से हम सॉल्व कर रहे हैं। भाई हमने जब माना ही यहां पर 0 से लेकर 1 के बीच में है तो उस बात को भूल थोड़ी जाना है, 0 से लेकर 1 के बीच में। तो अलाउड केसेस तो यही थे ब्लू वाले, आप जो बता रहे हो वो तो एक भी यहां पर जो है अलाउ नहीं कर रहा है, वो अलाउड रीजन में लाई नहीं कर रहा है। तो यहां से आपका इसमें इंटरसेक्शन कितना हो जाएगा, नल सेट हो जाएगा, ठीक है। यहां से नो सॉल्यूशन हमारे पास में निकल रहा है। इसका मतलब जो पहले वाले केस का आंसर है वही हमारा फाइनल आंसर फिर अब हो जाएगा। इतनी मेहनत के बाद फाइनली अब हम यहाँ पे कॉन्फिडेंस के साथ में बोल पा रहे हैं कि 1 से लेकर 2 ही हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए। ये वाला पॉइंट चमका सारे बच्चों को, यस, ऑलराइट। सो आपको यहां पर ये बेस अगर आपका फ्रैक्शनल है, बेस अगर आपका फ्रैक्शनल है, ठीक है, तो आपको कैसे वर्किंग क्रिएट करनी है वो समझ में आ गया। आपको केसेस की मदद से अपनी वर्किंग क्रिएट करनी है। केस 1 बनेगा कि आपके यहाँ पे बेस 1 से बड़ा है, केस 2 बनेगा कि आपके यहाँ पर बेस 1 से छोटा है, ठीक है। ये बात एक बार फिर से आप अप्लाई करके देखो, बड़ा ही आसान सा सवाल है, लेकिन आपको ये आइडिया क्लिक किया कि नहीं क्लिक किया इस क्वेश्चन से आप बेसिकली पता कर सकते हो, ठीक है। यहां पर फिर से आपका बेस जो है वो एक अननोन है।
सॉरी बेस अगर आपका अननोन होता है तो हम यहाँ पे केसेस क्रिएट करने पड़ते हैं, तो वही चीज हमें यहाँ पर भी करनी पड़ेगी, इनकॉर्पोरेट करनी पड़ेगी, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, जो बच्चे यहाँ पे सीरियसली सॉल्व कर रहे हैं वो थोड़ा सा पॉज कर सकते हैं और पॉज करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करें, ठीक है। And I will be continuing with the solution. Okay, तो सॉल्व द इनइक्वालिटी दिस, ये मुझे अगर सॉल्व करना है तो सबसे पहले तो मैं डोमेन रिस्ट्रिक्शन लिख ही लेता हूं, ठीक है। यहां पर डोमेन रिस्ट्रिक्शन क्या है, सबसे पहली बात आपको जो ध्यान रखनी पड़ेगी कि टू एक्स माइनस थ्री जो है ये तो भाई जीरो से बड़ा हो जाए, नहीं तो सवाल ही गलत है फिर तो। टू एक्स माइनस थ्री आपका अगर जीरो से बड़ा होना चाहिए, मतलब बेसिकली आप क्या ध्यान रखोगे कि x आपका बड़ा होना चाहिए थ्री बाई टू से। This is the first restriction which we have to anyways follow. Three by two से तो बड़ा ही होना चाहिए। दूसरी डोमेन रिस्ट्रिक्शन आपको क्या दिखाई दे रही है, ये पहली डोमेन रिस्ट्रिक्शन, ये दूसरी डोमेन रिस्ट्रिक्शन, ठीक है। वो क्या है कि आपका 24 माइनस सिक्स एक्स जो है ये भी जीरो से बड़ा होना चाहिए। मतलब बेसिकली आप यहां पर क्या बोलना चाह रहे हो कि x आपका कम होना चाहिए चार से। एक बार सॉल्व करके देख लो, ये उस साइड जाएगा, लेस देन वाली साइड जाएगा और सिक्स से डिवाइड होगा तो फोर आएगा। x should be less than four. ये आपका दूसरा डोमेन रिस्ट्रिक्शन ऑलरेडी लग गया है। अब हमें यहां पर इसको अब एक्चुअली सॉल्व करना चाहिए। नहीं, लेकिन यहां पे और एक डोमेन रिस्ट्रिक्शन लगेगा ना, x माइनस टू भी तो आपका यहां पर कैसा होना चाहिए, ये भी आपका डोमेन रिस्ट्रिक्शन है। तीसरा डोमेन रिस्ट्रिक्शन है कि आपका बेस जो है वो भी ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, मतलब आपका डोमेन रिस्ट्रिक्शन लगा कि ये होना चाहिए ग्रेटर देन टू। ये सुनो, आपका x होना चाहिए ग्रेटर देन टू, ये आपका दूसरा डोमेन रेस्ट्रिक्शन लगा। तीसरा डोमेन रेस्ट्रिक्शन लगा। और एक डोमेन रेस्ट्रिक्शन क्या है कि x माइनस टू नहीं हो जाना चाहिए कितना, वन नहीं हो जाना चाहिए, मतलब आपका x नहीं होना चाहिए तीन के बराबर। क्लियर? ये आपके जो इनपुट्स हैं उनके रिस्ट्रिक्शन से, ये आपका बेस का रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है। सो वी आर एक्सपेक्टिंग कि हमारा आंसर इस कहीं रेंज में लाए करने वाले हैं, ठीक है। But now we are actually trying to solve it. हम जो इसको एक्चुअली सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो अब यहां पर सवाल जो है काफी आसान हो जाएगा आपको सॉल्व करना अगर आप केसेस यहां पर क्रिएट कर लोगे तो। तो केस वन है कि आपका बेस जो है x माइनस टू वो वन से बड़ा है। अगर आपका बेस वन से बड़ा है, मतलब बेसिकली आप यहाँ पे ट्रीट जो करना चाह रहे हो x को कैसा है, तीन से बड़े वाले आप यहाँ पे आंसर्स ढूंढने की कोशिश कर रहे हो। अगर आपका x तीन से बड़ा है, मतलब आपका बेस अगर वन से बड़ा है, तो आप यहां से अब लॉग हटा दो without changing the sign of inequality. तो आपका यहां पर क्रिएट क्या होगा, टू एक्स माइनस थ्री। इस बार दोनों साइड लॉग है ना, तो सवाल आसान है, वैसे सॉल्व करने के लिए आसान है, इससे बेहतर सवाल हमने इसके पहले सॉल्व कर लिया वैसे, ठीक है। तो आपका इस साइड बचेगा टू एक्स माइनस थ्री और इस साइड बचेगा आपका twenty four minus six x, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन होकर कितना आ रहा है, eight x should be greater than twenty seven, मतलब x should be greater than twenty seven upon eight, ठीक है। तो ये जो केस है इसका आंसर कितना है, एक्चुअल डोमेन रेस्ट्रिक्शन के साथ में तो हम बाद में देख लेंगे, लेकिन इस केस का आंसर क्या आएगा, जो केस का रिस्ट्रिक्शन है और जो फाइनली आपका यहां पे आंसर आया है इस केस का, इन दोनों का करना पड़ेगा आपको इंटरसेक्शन। तो इसका इंटरसेक्शन कितना आएगा, देखो यहां पर सारे बच्चे, एक आपके पास में है रिस्ट्रिक्शन की 3 से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, और ये बोल रहा है 27/8 से बड़ा होना चाहिए। सो 27/8 कितना है, 27/8 बेसिकली 3 से भी बड़ा है, है ना। 24/8 होता तो ये 3 होता, ये 27/8 है मतलब 3 से भी बड़ा है, ठीक है। तो 27/8 will be somewhere here. तो अगर मैं दोनों की बात मानना चाह रहा हूं देन आई विल से कि हमारा आंसर जो है वो 27/8 से बड़ा होना चाहिए। एग्री करते हैं सारे बच्चे? एक बोल रहा है 3 से बड़ा होना चाहिए, एक बोल रहा है 27/8 से बड़ा होना चाहिए। दोनों की बात कहां पे मानी जा रही है? जब हम 27/8 से बड़ी वैल्यू कोई सी भी यहां पे डिस्कस करेंगे तो ये दोनों की बात मानी जा रही है, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट आपका जो केस 2 बनता है, दो ही केसेस है इसके अंदर। केस 2 देखो, आपका जो केस 2 बनता है वो क्या है कि x माइनस टू जो है वो एक फ्रैक्शन है, मतलब वो लाया करता है 1 और 0 के बीच में। तो पूरी इनइक्वालिटी में आप 2 ऐड कर लो, तो मतलब x आपका लाया कर रहा है 2 और 3 के बीच में, ऐसा मान के अब हम इसको सॉल्व करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं इस सिनेरियो के अंडर लॉग हटाऊंगा तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करूंगा, ठीक है। तो यहां पर लॉग हटके आएगा तो वही ना, टू एक्स माइनस थ्री यहां पर आएगा, और twenty four x, twenty four minus six x यहां पे आएगा। साइन ऑफ इनइक्वालिटी पहले लगी हुई है ग्रेटर देन, यहां पर हो जाएगी लेस देन, ठीक है। कैलकुलेशन वाइज बिल्कुल सेम चीजें चलने वाली है। तो x should be less than 27/8 ऐसा ये क्रिएट कर रहा है। तो इस केस का आंसर क्या होगा, इस केस का आंसर क्या होगा? देखो यहां पे ध्यान से, हम यहां पर फिर से अपना जो है नंबर लाइन के ऊपर इस बात को स्टडी कर सकते हैं। हम यहां पर बोलना चाह रहे थे कि भाई हम एक ऐसा केस सॉल्व कर रहे हैं जिसमें 2 से 3 के बीच में हम आंसर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, राइट। और आंसर जो निकल कर आया है वो बोल रहा है कि आप 27/8 से कम रखना वैल्यू। तो अब इन दोनों का इंटरसेक्शन कितना आएगा, 2 से लेके 3 पूरा का पूरा यहां पर इंटरसेक्शन आ जाएगा। 2 से लेके 3 पूरा का पूरा आपके यहां पे इंटरसेक्शन आ रहा है, ठीक है। क्या सवाल यहां पे खत्म होता है? नहीं, अभी लास्ट स्टेप बचा है। लास्ट स्टेप क्या है? लास्ट स्टेप यह है कि आपको अब इनके साथ में, इनके साथ में अपने आंसर्स का इंटरसेक्शन लेना है, ठीक है। तो भाई साहब बहुत सारे यहां पर जो है हम, अ, जो है चीजें प्लॉट करने वाले हैं। I will try to plot these with different colours ताकि कंफ्यूजन कम से कम हो, ठीक है। अ, जैसे कि इसको अगर मैं ब्लैक के साथ में मार्क करूं, जो हमारा ये केस का आंसर है दैट इज 2 से लेके 3, ठीक है। तो यहाँ कहीं 2 है, यहाँ पर हमारे पास में 3 है, तो एक आंसर हमारे पास में है 2 से लेके 3, ठीक है। ऑल राइट, यहाँ पे 2 और 3 क्या है, obviously not included, 2 and 3 not included. All right, उसके बाद में एक आंसर हमारे पास में आया है 27/8 से बड़ा, ये हमारे पास में आंसर आया 27/8 से बड़ा, ठीक है। तो केस 1 केस 2 कैसे है, यूनियन है। केस 1 केस 2 कैसे है, यूनियन है, ठीक है। या तो ये हो जाए या तो वो हो जाए, दोनों ही केसेस में हमें चल जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? ये दोनों केसेस वैसे भी साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट थोड़ी कर सकते हैं, या तो आपका यहां पर two x, x minus two जो है वो ग्रेटर देन वन हो सकता है, या फिर एक्स माइनस टू आपका जीरो और वन के बीच में हो सकता है, ठीक है। या तो ये आंसर आ सकता है या फिर वो आंसर आ सकता है। मतलब क्या करना है, इन दोनों का तो यूनियन करना है। लेकिन ये जो हमारे पास में आंसर है, क्या यही हमारे फाइनल आंसर से? नहीं, हमें क्या क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका आंसर थ्री बाई टू से बड़ा है क्या। सारे डोमेन रेस्ट्रिक्शन सब मैं रेड से लगा रहा हूं, ठीक है। हमारे सारे आंसर थ्री बाई टू से बड़े होने चाहिए। थ्री बाई टू कहां पर है, वन पॉइंट फाइव यहां से, इससे बड़े होने चाहिए फॉर श्योर। तो बढ़िया बात है, ये तो रिस्ट्रिक्शन वैसे भी हमारे आंसर सारे के सारे सेटिस्फाई कर रहे हैं। दूसरी रिस्ट्रिक्शन है कि चार से छोटा होना चाहिए, चार से छोटा होना चाहिए, ठीक है। अब चार कहां पे आएगा, चार यहां पे कहीं आएगा। अगली रिस्ट्रिक्शन आ गई कि भाई चार से छोटा होना चाहिए। All right, we understand that. Next restriction है कि आपका दो से बड़ा होना चाहिए और तीन नहीं होना चाहिए। तो दो से बड़ा और तीन नहीं, इसको भी आप अलग से मार्क कर लो। तीन तो वैसे भी नहीं है तो उसको अलग से यहाँ पे मार्क करने की जरूरत नहीं है। तो मेरे पास में बहुत सारे यहाँ पर रीजन्स आ रहे हैं। फाइनली मेरा आंसर क्या क्रिएट होता है फिर, इसका मतलब एक आपका इसमें रीजन आता है ये, जहां पे चार बातों का ध्यान रखा गया है, और एक आपका इसमें रीजन आता है ये, जहां पर फिर से चारों बातों का ध्यान रखा गया है। चारों बातें कौन कौन सी? एक बात तो आपका यहाँ पे केसेस का आंसर जो ब्लैक कलर से मार्क है, और तीन आपके restrictions, restriction one, restriction two, restriction three, ठीक है। तो टोटल चार हम यहाँ पे चीजें दिमाग में रखकर अपना आंसर फाइनली रिपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए आपको चार हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे सर्च करनी थी, ठीक है। तो आपका आंसर क्या बनता है, x बिलोंग्स टू दो से लेके तीन यूनियन twenty seven by eight से लेके four. This becomes our final answer for this question, ठीक है। क्लियर होता है? ऑलराइट, बहुत बढ़िया। कुछ बच्चे हैं जो यहाँ पर बिल्कुल सही चीज, अ, आंसर कर पा रहे हैं, वेरी गुड बच्चों, ठीक है। दो से लेके तीन एंड ट्वेंटी सेवन बाय एट से लेके four becomes our final answer. So और एक सवाल करते हैं, जितने सवाल करेंगे उतना यहाँ पर हमें कॉन्फिडेंस आएगा। हाँ, एक सवाल अब डोमेन का भी करके देखते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पर इनइक्वालिटीज बेसिकली इतने जो है एम्फेसाइज करके सीखी क्यों है, बिकॉज इस तरह के सवाल एक्सपेक्टेड है। डोमेन से रिलेटेड क्वेश्चंस हमें डेफिनेटली अपने एक्चुअल पेपर में मिल सकते हैं, ठीक है। तो हमने इस बात को समझ लेना चाहिए कि इनइक्वालिटीज को यूज करके ही हम क्या करेंगे, डोमेन के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। Find the domain of this function. Domain का आइडिया आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर मैंने पहले कर दिया था। डोमेन किसी भी फंक्शन का बेसिकली कैसा होता है, जैसे कि जूसर के अंदर केवल फ्रूट्स डालना ही अलाउड है, है ना। वैसे ही ये जो आपका अंडर रूट फंक्शन है, इसके अंदर केवल ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो वैल्यूज डालना ही अलाउड है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बहुत सारे यहाँ पर जो है डिस्कशंस करने वाले हैं, एक के बाद एक। आप बस देखते जाओ पहले डोमेन को, क्योंकि मैं भी इंट्रोड्यूस कर रहा हूं इस आइडिया को, ठीक है। तो let us try to solve this first. तो हमारे पास में, अ, मेन यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट होगा अंडर रूट से। मुझे सॉल्व डोमेन के लिए करना है, मतलब एक्स क्या क्या हो सकता है, मतलब मुझे बेसिकली एक्स के लिए सॉल्व करना है। बट जिस तरीके से फ्रेम किया गया है, मुझे अब यहां पर अपनी इनइक्वालिटीज खुद से जनरेट करनी पड़ेगी कि यार लॉ यहां पर अंडर रूट को जो इनपुट मिल रहा है अंडर रूट को जो इनपुट मिल रहा है वो ये है, अंडर रूट को ये हम देना चाहते हैं। तो अंडर रूट क्या बोलेगा? अंडर रूट बोलेगा भाई तुम मुझे कोई वैल्यू दे रहे हो तो ये चेक करके दो कि भाई वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है कि नहीं। मैं तो वही एक्स यहां पर इंक्लूड करूंगा, मैं वही एक्स यहां पर इंक्लूड करूंगा जो यहां पे इस एक्सप्रेशन को ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो कर पाएंगे। तो हमने क्या किया, डोमेन के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमने खुद से एक लॉग इनइक्वालिटी जनरेट कर ली, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं और हमारा आंसर आएगा, क्योंकि लॉग इनइक्वालिटी सॉल्व करना हमने सीख लिया है। तो डोमेन का आइडिया यहीं तक खत्म, डोमेन का आइडिया यहीं पे खत्म। आपको अब क्या आइडिया इस्तेमाल करना है कि आप इस लॉग इनइक्वालिटी को सॉल्व कर सकते हो या नहीं, तो करते हैं अब यहाँ पे सॉल्व, कोई बड़ी बात नहीं है। हमारे पास में यहाँ पर जो बेस है वो कैसा है, फ्रैक्शनल है, तो वन बाई फोर की पावर जीरो क्रिएट करेंगे। आपका जो एफ एक्स है वो कितना है, वो ये है। सो लॉग वन बाई थ्री वाला, लॉग वन बाई टू वाला और एक्स, ये हमारा एफ एक्स है। राइट साइड में क्या बनेगा, वन बाई फोर की पावर जीरो, वन बाई फोर की पावर जीरो मतलब कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि वन बाई फोर फ्रैक्शन है इसलिए ये साइन ऑफ इनइक्वालिटी हम चेंज करेंगे, ये साइन ऑफ इनइक्वालिटी मैंने कर दी चेंज। अच्छा, लेकिन अब यहां पर एक चीज हम इंकॉर्पोरेट फर्दर करना चाहते हैं, वो क्या है, डोमेन रेस्ट्रिक्शन। और डोमेन रेस्ट्रिक्शन यहां पर मैं जिस तरीके से इंकॉर्पोरेट कर रहा हूं वो एक नया तरीका है, है ना। हम यहां पर मल्टीपल इनइक्वालिटीज एक साथ सॉल्व कर रहे होंगे, तो इसको भी सीख लो, ठीक है। अगर ऐसा कभी आपके इसमें चांस आता है कि आप यहां पर मल्टीपल इनइक्वालिटीज एक साथ सॉल्व कर पा रहे हो तो अच्छा होता है, उससे जल्दी हो जाती है कैलकुलेशंस, ठीक है। तो यहां पर देखो कि मैं क्या बोल रहा हूं कि ये मेरा एफ एक्स जो है, है ना, क्योंकि ये ऑलरेडी किसी लॉग के अंदर है तो इसने जीरो से तो बड़ा होना चाहिए था ना। आप बोल रहे हो कि वन बाई फोर की पावर जीरो मतलब वन से छोटा होना चाहिए, लेकिन वन से छोटा तो माइनस टेन भी होता है, वन से छोटा तो माइनस टेन भी होता है। क्या ये वैल्यू माइनस टेन हो सकती है? नहीं। क्यों नहीं हो सकती है? ये हमें पता है, हमें दिखाई दे रहा है, हम इतने समझदार हैं तो हम खुद से बोलेंगे। ये इनइक्वालिटी खुद से नहीं बोल रही है, लेकिन हम यहां पर जो है इनकॉर्पोरेट करेंगे इस चीज को। वो क्या है कि भाई आप इसको कम करना चाह रहे हो, करो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको कम करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम करते करते नेगेटिव मत कर देना। This has to be greater than zero. तो ये हमने एडिशनली इंकॉर्पोरेट किया। मैंने यहां पे अब क्या किया है, दो अलग अलग साइड इनइक्वालिटीज लगा ली हैं एक ही लॉग के एक्सप्रेशन के ऊपर। And now I can keep on solving this particular group of inequality, है ना। ग्रुप क्यों बोल रहा हूं कि इधर भी एक इनइक्वालिटी, इधर भी एक इनइक्वालिटी। ये क्या है, ये वन है, इसको वन लिख दूं, इसको हटा के वन लिख दूं ताकि अगला स्टेप यहां पर आसानी से आपको समझ में आएगा। So what is the next step? Next step आप यहां पे जो है अलग अलग भी सॉल्व करोगे या एक साथ भी सॉल्व करोगे तो आपको करना तो वही पड़ेगा ना। आपको वन बाय थ्री की पावर में वन डालना है, लेकिन इनइक्वालिटी इस साइड भी है तो वन बाई थ्री की पावर में जीरो भी डालो ताकि दोनों इनइक्वालिटी साथ में सॉल्व हो। अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा, है ना, पहले यहाँ पे एक इनइक्वालिटी सॉल्व करनी पड़ेगी, फिर दूसरी इनइक्वालिटी सॉल्व करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो अननेसेसरी के एक ट्रबल में हम नहीं फंसना चाह रहे, ठीक है। हम इंस्टेड क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि यार करते हैं ना, दोनों साइड इनइक्वालिटी सॉल्व करते हैं। तो वन बाई थ्री आपका कैसा है, वन बाई थ्री आपका यहाँ पर बेस वन से छोटा है, तो हम अपना साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करेंगे। सो ये हो जाएगा कितना, आपका फंक्शन बचेगा लॉग ऑफ एक्स बेस में हाफ, ठीक है, and sign of inequality change करके राइट हैंड साइड में आएगा आपका वन बाई थ्री की power one which is one by three, and one by three की पावर जीरो यहां पर आएगा साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करके विच इज वन। तो सही लग रहा है ना, ये वाला वैल्यू आपका वन बाई थ्री से बड़ा होना चाहिए और वन से छोटा होना चाहिए। साइन ऑफ इनइक्वालिटी यहां पर एक्चुअली हमें हेल्प कर रही है, सही तरीके से यहां पर हमारा एक्सप्रेशन जनरेट करके दे रही है। अब ये जो हमने अभी वन बाई थ्री के साथ में किया, यही चीज हम एक बार फिर से कर लेते हैं वन बाई टू के साथ में, ठीक है। अगर मैं वन बाई टू के साथ में ये काम करूं तो वन बाई टू की पावर ये और वन बाई टू की पावर ये जनरेट करके हमारे पास में बचेगा क्या, अंदर फंक्शन अब एक्स ही बचा है बस, ठीक है। So x has to be, क्योंकि हाफ यहाँ पे फिर से आपका जो है फ्रैक्शनल है, तो हम अपना साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करेंगे, ठीक है। साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारे पास में वन बाई टू की पावर वन बाई थ्री और यहाँ पर आएगा वन बाई टू की power one which is one by two, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपका एक्स का आंसर क्या आ रहा है, x belongs to one by two से लेके वन बाई टू की power one by three, one by three वाला जो है वो इंक्लूडेड है और वन बाई टू वाला जो है वो इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। तो हमने दो तीन स्टेप में यहां पर जो है अपना आंसर लिख दिया है, ठीक है, दो तीन स्टेप में हमने अपना आंसर लिख दिया है। आप अगर इसको डोमेन रिस्ट्रिक्शन वगैरह जो है क्रिएट करके अगर लिखना चाहोगे तो आपका सॉल्यूशन थोड़ा लेंदी हो जाएगा, आप उससे भी एक बार करके देखना अगर आपको वो ज्यादा कंफर्टेबल लगता है तो। बात क्लियर है सारे बच्चों को? If you feel that comfortable जो अभी तक हमने डिस्कस किया है, अगर आपको ये आइडिया अच्छा नहीं लगा तो आपको यहाँ पर लेकिन ये ध्यान रखना पड़ेगा कि डोमेन रिस्ट्रिक्शन लिखना है, ठीक है। डोमेन रिस्ट्रिक्शन लिखो, फिर चाहे आप जो करो, फिर कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। ऑलराइट, चलो, so let us let us do one more question I guess, है ना, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। Next question is this, one more domain वाला क्वेश्चन, ठीक है। इसके पहले जो हमने क्वेश्चन किया था वो तो लॉग के अंदर लॉग वाला क्वेश्चन था, ये सिंपल है, है ना, ये काफी बढ़िया सवाल है, ये काफी अच्छा सवाल है, ठीक है। इसको एक बार आप फिर से सॉल्व करके देखना। ये वाला हमारा यूजुअल क्वेश्चन है, जो डोमेन वाला क्वेश्चन तो है, लेकिन इससे जो हम लॉग की इनइक्वालिटी जनरेट कर रहे हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है। कैसे स्ट्रेट फॉरवर्ड है एक बार देखना सारे बच्चे यहाँ पे ध्यान से। हमारे पास में आ, क्योंकि मुझे डोमेन निकालनी है इस फंक्शन की और मेरे पास में अंडर रूट इन्वॉल्व है, तो मैं क्या बोलूंगा, लॉग वाला जो एक्सप्रेशन है, लॉग वाला जो मेरा एंटायर एक्सप्रेशन है वो कैसा होना चाहिए, वो मेरा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो जाना चाहिए।
वो मेरा एक्सप्रेशन ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। Now in this question let us try to, uh, do that domain वाला आइडिया जो हमने लास्ट इसमें जो है इस तरीके से सॉल्व कर दिया ना, बहुत सारे बच्चों को पस-, पसंद नहीं आया होगा ये, ठीक है। सो आई एम टेलिंग यू कि यहाँ पर डोमेन वाला, अ, जो रिस्ट्रिक्शन वाला आइडिया है वो इस्तेमाल करके हम कैसे चीज़ों को लिखेंगे। आपको अगर चाहिए तो पिछले वाले सवाल को भी उस तरीके से एक बार सॉल्व करके देख लेना, ठीक है। सो ये तो एक्चुअल मेरी इनइक्वालिटी है जो मुझे सॉल्व करना है। ये इनइक्वालिटी जनरेट कहां से हुई है? अंडर रूट की वजह से जनरेट हुई है। तो यहाँ पे डोमेन का कैलकुलेशन स्टार्ट हो गया हमारा, लेकिन अल्टीमेटली ये इनइक्वालिटी सॉल्व करना है। लेकिन ये इनइक्वालिटी सॉल्व करने के पहले भी मैंने यहाँ पर एक रिस्ट्रिक्शन तो लिख लेनी चाहिए थी ना। वो रिस्ट्रिक्शन क्या है कि यार लॉग के अंदर लिखा हुआ एक्सप्रेशन एटलीस्ट डोमेन की अगर बात चल रही है, मतलब कौन से एक्सेप्टेबल वैल्यूज है उसकी बात चल रही है, तो एक्सेप्टेबल वैल्यूज की बात अगर चल ही रही है, एक्सेप्टेबल वैल्यूज की बात अगर चल ही रही है तो भी लॉग भी तो यहां पर जो है कुछ कुछ नखरे दिखाता है। लॉग के नखरों को भी यहां पर आप लिख लो ना पहले, ठीक है। तो लॉग के नखरे क्या है? वो ये है कि भाई आपका three x minus x square upon x minus one, this has to be greater than zero. ये तो ग्रेटर देन जीरो तो होना चाहिए, सीधी बात है, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो आपकी पहली इनइक्वालिटी यहां से जनरेट होती है। ये तो वेवी कर्व से सॉल्व हो जाएगा, माइनस मल्टीप्लाई करो तो x square minus three x upon x minus one less than zero हो जाएगा, ठीक है। एंड देन अगर आप इसको फैक्टराइज करते हो तो x into x minus three upon x minus one आपका लेस देन जीरो हमें सॉल्व करना है। So what we have on number line, on number line we get, uh, one zero one and three, ठीक है, प्लस माइनस प्लस माइनस, मतलब जीरो से कम या फिर वन और थ्री के बीच में, ये आपकी रिस्ट्रिक्शन है। जीरो से कम या फिर वन और थ्री के बीच में is the first level of restriction that we want to use for domain, ठीक है। ऑलराइट, और इस इनइक्वालिटी को भी सॉल्व करना है अभी हमें, इस इनइक्वालिटी को भी सॉल्व करना है। इस इनइक्वालिटी को अगर मैं सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है, तो मुझे यहां पर फिर से पॉइंट थ्री की पावर जीरो लेके जाना है, मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज करना पड़ेगा। So three x minus x square upon x minus one, this has to be less than और इक्वल टू जीरो पॉइंट थ्री की power zero, which is nothing but one. ये वन है, जीरो पॉइंट थ्री की पावर, किसी की पावर जीरो कितना हो जाता है, वन हो जाता है, ठीक है। So three x minus x square upon x minus one is less than one is what we further want to solve. Last question में हमने क्या किया था पता है? लास्ट क्वेश्चन में हमने यहां पर ये लिख दिया था, to incorporate domain restriction of log as well, हमने ये लिख दिया था। लेकिन इस बार आप देख सकते हो कि उसको मैंने अलग लिखा है, कोई टेंशन नहीं। आपको अगर ये अच्छा लग रहा है तो इससे करो, वो अच्छा लग रहा है तो उससे करो, ठीक है। ये वाले सवाल में, लेकिन ये वाले सवाल में फायदा क्या हो रहा था ना, ये वाले सवाल में चीजें सिंपल थी तो ऐसे लिख के फायदा हो रहा था, ठीक है। ये वाले सवाल में कंफ्यूज हो जाओगे अगर आप यहाँ पे दोनों चीजों को साथ में चलाओगे तो, ठीक है। So preferred method for this question is this only कि आप डोमेन रिस्ट्रिक्शन लॉग वाली अलग लगाओ और ये अंडर रूट वाली अलग लगाओ, ठीक है।
फॉलो तो देखो दोनों की करना पड़ेगा, है ना। तो ये बात हमें क्या बोल रही है, वन इस साइड लेके आएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो कितना हो जाएगा three x minus x square upon x minus one minus one has to be less than और इक्वल टू जीरो, है ना। ये वाला वन जो है इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके आ गया, एलसीएम ले लेते हैं एक बार, एलसीएम ले लेंगे तो कितना हो जाएगा three x minus x square minus x plus one upon x minus one has to be less than और इक्वल टू जीरो। अच्छी बात है, यहाँ पर हमने साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज कर लिया है, three x minus x square upon x minus one, इधर वन लेके आ गए हैं, फिर एलसीएम ले लिया है। अब यहाँ पे एक बार चेक करते हैं क्या क्या बन रहा है, minus x square minus minus x square plus two x plus one, ऐसा कुछ बन रहा है, और नीचे आएगा हमारे पास में एक्स माइनस वन। सो फिर से यहां पर हम देख सकते हैं यार हमारा लीडिंग जो टर्म है उसका कोएफिशिएंट नेगेटिव हमें अच्छा नहीं लग रहा, तो ऐसा करते हैं माइनस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी अब इस वजह से चेंज करनी पड़ेगी मुझे, माइनस मल्टीप्लाई कर रहा हूं इसलिए। So x square minus two x minus one upon कितना हो जाएगा x minus one has to be greater than और इक्वल टू जीरो। ये मैं सॉल्व करना चाह रहा हूं। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको न्यूमरेटर को फैक्टराइज करना पड़ेगा। अगर आपको याद है तो वेवी कर्व में भी हमने इस तरह का एक सीन डिस्कस किया था, ठीक है। फैक्टराइज अगर आपको इसको करना है तो आप यहां पर ये देखो कि आप न्यूमरेटर में प्लस वन माइनस वन कर लो। न्यूमरेटर में अगर आप प्लस वन करते हो तो आपके इसमें है x square minus two x plus one. X square minus two x plus one कितना होता है, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर होता है। और क्योंकि आपने प्लस वन अब यहाँ पे होल स्क्वायर क्रिएट करने में इस्तेमाल कर लिया तो माइनस वन एक्स्ट्रा बच गया, उसके साथ में एक और माइनस वन है तो कितना बचा आपके इसमें माइनस टू, और माइनस टू जो है उसको हम क्या लिख सकते हैं माइनस रूट टू का स्क्वायर, ताकि हम यहाँ पे a square minus b square से फैक्टराइज कर पाए, ठीक है। ये आइडिया आई होप आपको रिकॉल हो गया होगा, जहां पर हम न्यूमरेटर में पर्टिकुलर चीज ऐड सब्ट्रैक्ट करके perfect square minus perfect square create कर पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे a square minus b square obviously apply करेंगे। So x minus one plus root two and x minus one minus root two, नीचे आ जाएगा कितना आपके उसमें x minus one, this has to be greater than और इक्वल टू जीरो। तो आपके पास में अभी यहां पर क्रिटिकल पॉइंट्स कौन कौन से आ रहे हैं, बहुत ध्यान से बोलना, गलती नहीं होनी चाहिए। एक क्रिटिकल पॉइंट तो ऑब्वियसली वन आ रहा है, इसमें कोई गलती नहीं करेगा। यहां से क्रिटिकल पॉइंट कितना है, यहां से क्रिटिकल पॉइंट है आपके पास में one plus root two. Critical point क्या होता है, उस ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो करके जो आंसर आता है वो क्रिटिकल पॉइंट है। इस ब्रैकेट को इक्वल टू जीरो करोगे तो आपके इसमें एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, राइट हैंड साइड में ले जाके वन प्लस रूट टू, ठीक है। तो वन प्लस रूट टू यहां पर आपका एक क्रिटिकल पॉइंट आया। और वैसे इस ब्रैकेट को अगर आप जीरो करोगे तो कितना आएगा आपके इसमें answer, minus root two plus one, मतलब one minus root two, one minus root two, ठीक है। हमारे पास में ये सारी चीजें अभी बन रही हैं। मुझे क्या करना है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो सॉल्व करना है। So plus minus plus minus लेके मेरे पास में ये एक्सप्रेशन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। मुझे प्लस वाली चीजें यहां पे इंकॉर्पोरेट करनी है। So I finally have the solution of this inequality.
ये जो इनइक्वालिटी मैंने सॉल्व करना स्टार्ट करी, यहां तक आया, यहां तक आया और मैंने इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो इनइक्वालिटी का आंसर तो ये है, लेकिन डोमेन रिस्ट्रिक्शन का वैल्यू क्या है, वो ये है, ठीक है। तो हमें अब क्या करना है, फाइनली एक फर्दर इंटरसेक्शन लिखना है, ठीक है। वो फर्दर इंटरसेक्शन जो है हमारे यहाँ पे आंसर जनरेट करेगा। तो मेरे पास में यहां पर से तीन वैल्यूज आती हैं, वन है मेरे पास में, मेरे पास में वन माइनस रूट टू है और मेरे पास यहाँ पे वन प्लस रूट टू है। What do have, what do I have from here, मेरे पास में एक जीरो है, वन है और एक थ्री है। तो सही जगह मार्क करो, मेरे पास जीरो है, यहां आएगा, फिर मेरे पास में वन है, वन है तो बढ़िया बात है, वन तो यहां पर ही, और मेरे पास में थ्री है। अब थ्री कहां जाएगा, थ्री यहां पर आएगा क्या, root two plus one, one point है ना something, and then plus one, basically three तक नहीं पहुंच पा रहे। तो हमारे पास में, अ, जो, अ, है ना इंटरवल से उनको मार्क कर लिया जो जाए, जो एक्सेप्टेबल इंटरवल से, ठीक है। यहां पर हमारे पास में है, अ, वन माइनस रूट टू से लेके वन, वन माइनस रूट टू से लेके one is one acceptable interval, ठीक है। And another one is one plus root two से आगे, ठीक है। And here, here what do we से, जीरो से कम होना चाहिए, जीरो से कम होना चाहिए, जीरो से कम होना चाहिए, ठीक है। और फर्दर हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, वन और थ्री के बीच में होना चाहिए, वन और थ्री के बीच में होना चाहिए, वन और थ्री के बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पे ब्लैक और ग्रीन जो मिले हैं रिस्ट्रिक्शंस, उनका इंटरसेक्शन लेके फाइनल आंसर रिपोर्ट करते आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका इंटरसेक्शन क्या आएगा, जहां पे दो दो आपको हॉरिजॉन्टल लाइन एक साथ नजर आ रही है, वो आपका इंटरसेक्शन हो जाएगा। सो इंटरसेक्शन हो जाएगा आपका यहाँ पे x belongs to one minus root two से zero union one plus root two से थ्री। क्लियर होता है? This becomes our final answer of domain. So domain के क्वेश्चन अगर आपको सॉल्व करना है तो आपको इनइक्वालिटी सॉल्व करते आनी चाहिए जो हमने आज के ही लेक्चर में पढ़ी है, ठीक है। And finally I will leave you with one good question as homework, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम अपने अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ये काफी अलग सवाल है, अभी तक जो हमने यहाँ पर डिस्कस किया है उससे अलग है। आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज पे ज्यादा डिपेंडेंसी बनानी है और इसको सॉल्व करना है। It is easier than what we have already done, but it is a bit different from the idea that we have already generated in this particular lecture, ठीक है। तो इसी के साथ में आपका लेक्चर आज का हम एंड करते हैं, ठीक है। आप सारे बच्चे यहाँ पर जो है डिनर के लिए वेट कर रहे होंगे, तो आप जा सकते हैं अपने डिनर के लिए। हम यहाँ पर कल फिर से मिलेंगे। क्लोज ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट का हाँ यहाँ पे ध्यान रख लेना चाहिए था मैंने, बिल्कुल सही बात है। Close bracket open bracket, yes okay. So, uh, which one is closed, this, this one is open, ठीक है। तो zero one and three is open, ठीक है। And what, what about closed? Closed wala is this one, which is 1 minus root 2 One minus root two is closed, ठीक है, एंड देन वन इज क्लोज्ड, लेकिन एक जगह क्लोज्ड है एक जगह ओपन है, तो इंटरसेक्शन में उसको ले नहीं पाएंगे, ठीक है, and one plus root two ये क्लोज्ड है, ठीक है, हाँ थैंक यू वेरी मच। तो इसको ऐसा कर लेते हैं, फिर इन दोनों को क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। ऑलरेडी एक बार फिर से चेक कर लेना सारे बच्चे, make sure that you understand each and every example that we discussed in today's lecture, ठीक है। यहाँ पर आपके जो एक एक करके यहाँ पे ग्रोथ हुई है हर एक सवाल के साथ में, ठीक है, उसको एक बार फिर से रिवाइज करोगे तो आपको क्लियर होगा कि ये सारे सवाल हमने अपने क्लास इलस्ट्रेशंस में क्यों यूज किए हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर ग्राफ का भी आइडिया आज क्लियर हो गया है, ग्राफ का इस्तेमाल करके इनइक्वालिटीज कैसे समझते हैं वो भी आपको यहाँ पर क्लियर हो गया है, ठीक है। होमवर्क क्वेश्चन करोगे तो और मजा आएगा। Make sure that you, uh, report the answers in the comment section before our next lecture begins, ठीक है। वैसे तो अभी कर सकते हो, काफी जल्दी यहाँ पे हो जाएगा सवाल, इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। But make sure that you follow the time table. आप अगर यहाँ पर रेगुलर नहीं है तो रेगुलर हो जाए, जितना अमेजिंग आज का लेक्चर था उतना ही अमेजिंग सारे लेक्चर्स यहाँ पर आपके होते हैं। एंड आई डेफिनेटली ट्राई कि आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ नया डेफिनेटली देखने के लिए मिले, तो आपको थ्री डॉट ओ के सेशंस जो हैं वो हमेशा बेहतर है ऐसा फील आएगा, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप अगर यहाँ पर अभी, अ, इलेवंथ में हैं तो सारे के सारे लाइव लेक्चर्स अटेंड करो, है ना। नमो सर का यहाँ पर लेक्चर स्टार्ट हो जाता है छह बजे से, then we have Ashwani sir at seven thirty and I come at nine P M for your mathematics lectures of class eleven topics. और आपके जो ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स हैं, ट्वेल्थ के जो टॉपिक्स हैं वो यहाँ पर डेढ़ बजे से स्टार्ट हो जाते हैं, Jayant sir, Anupam sir and Nishant sir in the order physics, chemistry and maths, ठीक है। आप यहाँ पे डिसाइड करो कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स यहाँ पे, अ, प्रीफर्ड है, उनको आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। कौन-कौन से बेसिकली आपके क्लासेस प्रीफर्ड है, है ना। आपका अगर एक क्लास आपने इलेवन सेलेक्ट कर लिया तो भाई तीनों देखना है, क्योंकि अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में अच्छे तरीके से परफॉर्म करना है then the best preparation is जब आपके तीनों सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे लेवल पे रेडी हैं, या फिर बहुत अच्छे लेवल पे नहीं भी रेडी है तो भी तीनों सब्जेक्ट सेम लेवल पे रेडी हैं, क्योंकि आपको उस केस में हर एक सब्जेक्ट का इजी इजी क्वेश्चन पकड़ के करते आता है। अगर आपको लेटेस्ट यहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में, अ, लग रहा है कि मुझे ना केमिस्ट्री में मजा नहीं आ रहा है, मैं तो मैथ्स और फिजिक्स ही करता हूं बस, ठीक है, तो होगा क्या कि केमिस्ट्री क्योंकि आपने किया नहीं है ना, तो केमिस्ट्री के सिंपल सवाल जो हैं उस पेपर में वो भी आपके लिए डिफिकल्ट होंगे। पूरी दुनिया सिंपल सिंपल सवाल कर रही होगी, आपको लगेगा कि ये डिफिकल्ट है, आप नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपने जो है पहले आलस किया, आपने यहां पर यह डिसीजन लिया कि मैं केमिस्ट्री नहीं पढ़ता हूं, मैं केवल फिजिक्स और मैथ्स ही पढ़ लेता हूं, या फिर कोई और सब्जेक्ट, मैं यहां पे फिजिक्स नहीं पढ़ता हूं, मैं केवल केमिस्ट्री और मैथ्स पढ़ लेता हूं, ठीक है। If you are choosing like this, तो मान के चलो कि आप यहां पर अपनी रैंक को गिरा रहे हो। अगर आप यहां पे मूड पे डिपेंड करते हो कि आपको लेक्चर अटेंड करना है कि नहीं करना है, अगर आपकी लाइकिंग पे आप डिपेंड करवाते हो कि आपको कौन सा सब्जेक्ट ज्यादा देर पढ़ना है, कौन सा सब्जेक्ट कम देर पढ़ना है, तो ये सारे ही जो आपकी हरकतें हैं इससे आपकी रैंक कम होती है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप ऐसा काम ना करें, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज दें, ठीक है। हर एक, अ, लेक्चर को उतने ही, अ, डेडिकेशन के साथ में देखें, जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है उसका जितना आप डेडिकेशन के साथ में देखते हो उतना ही आप बाकी दोनों सब्जेक्ट्स को भी देखें, क्योंकि फेवरेट होता है।
इसमें तो यहाँ पे कोई दो राय नहीं कि यहाँ पर हर बच्चे का कोई ना कोई एक सब्जेक्ट फेवरेट होता है और एक सब्जेक्ट उसका डेफिनेटली जो है डिसलाइकिंग वाला होता है, ठीक है। लेकिन समझदार वही है जो सब में मेहनत करे, ठीक है। इनफैक्ट जो आपको पसंद नहीं है ना, उसमें और ज्यादा मेहनत करने की आपने जरूरत महसूस करनी चाहिए, ठीक है। Live daily dot M E slash J के ऊपर आपको सारे लेक्चर्स मिलते हैं क्लास 11 ट्वेल्थ के, तो make sure that you have this link as a pinned link in your browser, या फिर आप इसको बुकमार्क कर लीजिए, ठीक है, ताकि आप इसको एक्सेस कर पाओ अच्छे तरीके से। और अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन बच्चों यहाँ पर जो है आपको पूरा इकोसिस्टम प्रोवाइड करता है। अगर आप ज्वाइन करोगे तो आपको उसके बेनिफिट्स डेफिनेटली नजर आएंगे। और जब इतने सारे एजुकेटर्स, इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपके साथ में जुड़े हुए होंगे, तो रिजल्ट तो बच्चों आपको यहाँ पर अमेजिंग मिलने ही वाला है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पर अनअकैडमी का ऐप सबसे पहले इंस्टॉल कर लें, उसमें जाके क्या क्या आपकी फ्री रिसोर्सेस हैं उनको इस्तेमाल करना स्टार्ट करें, and then you can go for the subscription as well. Subscription लोगे तो आपको यहाँ पे प्लस और आइकॉनिक के ऑप्शंस मिलेंगे, और अगर आप समीर लाइव के साथ में ज्वाइन करते हो तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे जाना चाहते हैं कि कितना ड्यूरेशन होना चाहिए, तो duration is exactly how much, uh, the time is remaining for your target exam. अगर आप यहाँ पे 2023 टारगेट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे। अगर आप 2022 टारगेट कर रहे हैं तो आप यहाँ पे 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे। तो इस तरह से आप बेसिकली डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। And that's it for the day. आप यहाँ पर मेरे ख्याल से आज अगर लेंगे, मेरे ख्याल से आज तो खत्म ही हो गया ऑलमोस्ट, मेरे, मेरा लेक्चर आता है तब तक सब कुछ खत्म हो चुका होता है, ठीक है। तो आज वैसे ट्वेंटी फर्स्ट ही है, लेकिन, अ, अब यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट खत्म होने कितना टाइम बचा है, तो ये ऑफर तभी तक था, ठीक है। आप यहाँ पे अभी नेक्स्ट जो है तब भी, लेकिन जो है, अ, इसका जो इंपॉर्टेंस है वो कम नहीं हो जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो है सब्सक्रिप्शन के साथ में अपनी पढ़ाई आगे कंटिन्यू कर सकते हैं विदाउट फेल। और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा thank you for attending the lecture जो यहाँ पे एक्सटेंड हो गया है बाय 15 मिनट्स, ठीक है। लेकिन, अ, जो है आपके साथ में हम मेहनत करने के लिए रेडी हैं, आप भी रेडी रहो, ठीक है। ऐसा नहीं करो कि यार आज का लेक्चर तो ऊपर से जा रहा है, आराम से बाद में कभी देखेंगे। अरे भाई आज ही आपने अगर दम तोड़ दिया तो फिर आप कल कैसे जो है हिम्मत जुटा के देखोगे, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। आपको यहाँ पर लेक्चर जो है वो तो जो है उसी दिन देख लेना है, एंड बेटर यही है कि जब लाइव हो रहा है तभी देख लो, ठीक है। अगर आपने यहाँ पे एक दिन, दो दिन, तीन दिन अगर आलस किया, अगर आपने वो स्ट्रीक ब्रेक कर दी, जैसे यहाँ पे इंस्टाग्राम के ऊपर कई सारे बच्चे अपनी स्ट्रीक्स शेयर करते हैं कि this is streak number 15, this is streak number 17, हमने इतने सारे लेक्चर बिना मिस किए देख लिए हैं सर, ठीक है। वो यहाँ पे स्टोरीज में शेयर करते हैं, ठीक है। And that is, that is the kind of dedication which is needed. अगर आप यहाँ पे स्ट्रीक मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, विदाउट मिस अगर आप यहाँ पे सेशन नहीं देख पा रहे हो, तो फिर आप ऑलरेडी यहाँ पर थोड़ी सी अपनी वीकनेस शो कर रहे हो, ठीक है। You might be very good in studies, you might be very good academically, लेकिन आप अगर रेगुलर नहीं रह सकते, अगर आप डिसिप्लिन नहीं रह सकते, अगर आप हार्डवर्क नहीं कर सकते, तो फिर ऑलरेडी आप बहुत सारी क्वालिटीज कम जो है लेके जा रहे हो कंपटीशन में, है ना। और कंपटीशन में आपको ये सारी चीज़ें एक्चुअली और ज़्यादा इंपॉर्टेंस देके, है ना, उनको बढ़ाने के ऊपर फोकस करना चाहिए। भाई हार्डवर्किंग हम दसवीं में जितने थे उससे ज़्यादा हार्डवर्क करना है हमें, ठीक है। हम जितने डेडिकेटेड थे अपनी पढ़ाई के लिए उससे ज़्यादा डेडिकेशन शो करना है, because this competitive exam demands all those things, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पे कोई भी लेक्चर मिस ना करें, ठीक है। और एक काम तो कर ही दो, लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दो इस लेक्चर को विद हैशटैग jee live daily, ताकि यहाँ पर और भी बच्चों को पता चले कि यार कैसे यहाँ पर जो है मेहनत के साथ में आपके साथ में फ्री और क्वालिटी कंटेंट सारे एजुकेटर्स मिलकर क्रिएट कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, ठीक है। दैट्स इट फॉर द बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।